Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 3rd of October 2023. तो गाइस आज है तारीख 3 October 2023 और है ट्यूसडे। देखेंगे आज के important news and editorial discussion को। लेकिन लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम, देन उसके बाद जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys, आप लोगों को ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पर डेली बेसिस पे लेक्चर का पीडीएफ मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ मिल जाता है और डेली बेसिस पे बहुत सारे डिजिटल नोट्स मिल जाते हैं। नाउ बढ़ते हैं आगे। आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है दचिगम नेशनल पार्क को कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड, इसको अच्छे से मैप में देखना। देन उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2010 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, in the context of space technology. दोस्तों स्पेस टेक्नोलॉजी के कॉन्टेक्स्ट में एक चीज़ या फिर एक नाम आता है भुवन। ये पिछले कुछ समय पर न्यूज़ में भी रहा है। तो ये भुवन एग्जैक्टली क्या है ये आपने बताना है। ऑप्शन नंबर एक, क्या ये एक मिनी सैटेलाइट है जिसको इसरो ने लॉन्च किया है for promoting the distance education in India. या ऑप्शन नंबर बी, ये जो नाम है ये दिया गया है अगले मून इम्पैक्ट प्रोब को फॉर चंद्रयान 2। या ऑप्शन नंबर सी, ये एक जियो पोर्टल है of ISRO with three D imaging capabilities of India. या ऑप्शन नंबर डी, ये एक स्पेस टेलीस्कोप है जिसको भारत ने डेवलप किया है। तो उसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है, एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूँ। बाय द वे, इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहाँ से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहाँ पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। अब थंबनेल वाले आर्टिकल पर आने से पहले एक बात और बता दूं यार, उस तरीके से जैसा हम लोग वीडियो रिकॉर्ड कर रहे थे ना, वहाँ पे अपलोडिंग का थोड़ा सा इशू आ रहा है, उसको मैं मैनेज कर रहा हूँ। जब मैं उस तरीके से वीडियो अपलोड करता हूँ तो यार कभी साउंड आता है, कभी नहीं आता है, प्रोसेसिंग में टाइम लग जाता है, कभी वीडियो चलता ही नहीं है, स्टार्टिंग से ही बफरिंग शुरू हो जाती है। तो आज मैं थोड़ा सा जो पैटर्न है उसी को यहाँ पर चेंज करके आज वीडियो अपलोड करके देखूंगा। पॉसिबिलिटी है कि जल्द ही वीडियो अपलोड हो जाए, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों को इश्यूज़ हो रहे हैं, मुझे पता है बहुत सारे लोगों का शेड्यूल ख़राब हो चुका है अभी इन पूरे के पूरे इश्यूज़ की वजह से जो चैनल पे पिछले कुछ समय पर दिक्कतें आई हैं। बट मैं वापस से उन चीज़ों को टाइम पर लाने की कोशिश कर रहा हूँ। बाकी आज देखते हैं सारी चीज़ें नॉर्मल हो जाएँ, यानी कि वीडियो रिकॉर्ड होने के बाद में अच्छी तरीके से ही अपलोड हो जाए, तो फिर यहाँ पर इसी तरीके से पैटर्न हम लोग चलाने वाले हैं। प्लस एक बात और, जैसा वीडियो चल रहा है, जैसा मैं कंटेंट आपको पिछले 2 सालों से 3 सालों से दे रहा हूँ, कंटेंट आपको अभी भी वैसा ही मिल रहा है, कंटेंट में कोई भी कमी नहीं छोड़ी गई है, तो उसके लिए आप बिल्कुल परेशान ना हो, वो निश्चिंत रहें।
आपको केवल पढ़ने से मतलब है, आपने केवल यहाँ पर एग्ज़ाम के लिए तैयारी करनी है। अब वो मैं पढ़ा रहा हूँ, जैसे जैसे कंटेंट मैं जैसे भी दे रहा हूँ, आपने यहाँ पर वो कंटेंट जो है डेली बेसिस पे पढ़ना है। तो वो पैटर्न पे मत जाओ यार, आज पैटर्न कैसा है वैसा पैटर्न कैसा है, वो यहाँ पर कुछ कंडीशंस के हिसाब से उसी के अकॉर्डिंग काम किया जा रहा है। बाकी आप अपना एग्ज़ाम पर और जो कंटेंट मिल रहा है उसके ऊपर जो अपना फोकस आप लंबे समय से बनाए हुए हो वैसे ही बनाते हुए चलना है, ठीक है। अब आते हैं हम लोग अपने थंबनेल वाले इशू पर। तो दोस्तों यहाँ पे न्यूज़ ये निकल कर आ रही है कि जो FSSAI है, Food Safety and Standard Authority of India, ठीक है, जो कि हमारे जितना भी फूड है उसको रेगुलेट करने का काम करती है। तो इन्होंने यहाँ पर एक चेतावनी दी है और चेतावनी देते हुए ये बोला है कि जो काफ़ी सारे लोग न्यूज़पेपर पर रख के फूड खाते हैं या फिर आपने देखा होगा जो स्ट्रीट फूड में मिलता है वो ज़्यादातर फूड यहाँ पे न्यूज़पेपर पर रख कर दिया जाता है। तो अखबार में अगर यहाँ पर ये फूड खाया जा रहा है तो वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। ये यहाँ पर एक चेतावनी जारी की गई है FSSAI की साइट से। अब सोर्सेज क्या है इसके, तो ढेर सारे सोर्सेज अगर आप देखोगे तो The Hindu ने भी इसको कवर किया है आज से कुछ दिन पहले, लगभग 30 सितंबर को, यानी आज से 3 दिन पहले ये आर्टिकल न्यूज़ में था। Consumers and food vendors urged to immediately stop using newspaper for packing, serving and storing food items. सीधा सीधा यहाँ पर रोक लगाने के लिए कहा गया है न्यूज़पेपर के यूज़ के ऊपर, स्पेशली जो हम लोग फूड के पर्सपेक्टिव से यूज़ कर रहे हैं उसके लिए। यहाँ पे ऐसे और भी न्यूज़ आर्टिकल्स आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। FSSAI ask food vendors consumers not to use newspapers for food, ये आप आर्टिकल्स देख पा रहे होंगे, ठीक है। अब ऐसा क्यों किया जा रहा है, आओ मैं आपको थोड़ा सा जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो बताता हूँ। वैसे तो एग्जैक्टली आपको पता चल ही गया होगा कि यहाँ पर ये पूरा सिनेरियो क्या है, लेकिन ये देखो, Food Safety and Standard Authority of India, इन्होंने यहाँ पर अपना जो 2018 के अठारह के नियम है Food Safety and Standards Packing Regulation 2018, इसको नोटिफाई करते हुए बोला है कि भाई देखो, हम पहले भी इस चीज़ को लेकर मुद्दा उठा चुके हैं और हमने पहले भी यहाँ पर ये बोला था कि जो न्यूज़पेपर का यूज़ हो रहा है फॉर रैपिंग फूड, फूड को रैप करने के लिए या न्यूज़पेपर पे फूड रख कर खाने के लिए, उसको पूरी तरह से रोका जाए, बैन किया जाए। ये मुद्दा पहले भी FSSAI उठा चुका है, क्योंकि न्यूज़पेपर के अंदर जो इंक यूज़ की जाती है उस इंक के अंदर में बहुत सारे बायो एक्टिव मटेरियल्स होते हैं और वो bio active materials human health के लिए अच्छे नहीं हैं, हमारे बॉडी के लिए अच्छे नहीं हैं। क्योंकि आपने देखा होगा न्यूज़पेपर के ऊपर अगर कोई ऑयली फूड रखा जाता है तो वो जो इंक है वो सीधा यहाँ पर उस पर चिपक जाती है फूड के ऊपर भी, जो कि हमारे फूड को कॉन्टेमिनेट कर सकती है, गंदा कर सकती है, और इससे जब वो फूड आप खाओगे तो आपको बहुत सारे जो हेल्थ इश्यूज़ हैं वो हो सकते हैं। और उसके साथ साथ बोला यह जा रहा है कि जो प्रिंटिंग इंक होती है, जिस तरीके से यहाँ पर इंक का यूज़ किया जाता है न्यूज़पेपर के ऊपर, उसमें कुछ केमिकल्स होते हैं। केमिकल्स जैसे कि यहाँ पर लेड, वेरी वेरी डेंजरस, आपको पता होगा आज से कुछ दिन पहले शायद 21 सितंबर को मैंने आपको ये पढ़ाया भी था, लेड पॉइजनिंग के बारे में भी कुछ खबरें आई थी। लेड पॉइजनिंग बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। बॉडी के अंदर एक मात्रा से ज़्यादा अगर लेड बढ़ जाता है तो इससे एक इंसान का जो आईक्यू लेवल है वो भी डाउन हो जाता है। ये तो मैंने आईक्यू लेवल की बात की है, इसके अलावा और बहुत सारे इम्पैक्ट्स पड़ते हैं बॉडी के ऊपर, लेकिन सबसे बुरा इम्पैक्ट सीधा ब्रेन के ऊपर पड़ता है।
ठीक है, तो यहाँ पर आप देख पाओगे जो केमिकल्स उसके अंदर होता है उसमें लेड है, हैवी मेटल है, जो कि सीधा सीधा एक इंसान की हेल्थ के लिए बहुत बड़ा रिस्क हो सकता है। ये बात यहाँ पर FSSAI की साइट से मेंशन की गई है। तो दोस्तों यहाँ पर ये FSSAI body क्या है, आओ थोड़ा सा बेसिक जान लेते हैं, क्योंकि प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। डायरेक्टली क्वेश्चन पहले भी पूछा गया है और इन फ्यूचर भी पूछा जा सकता है। तो एक ऑटोनॉमस बॉडी है, यानी काफ़ी सारे डिसीजंस खुद से लेने का काम करती है। इस बॉडी को बनाया गया है एक पर्टिकुलर कानून के तहत, एक्ट के तहत। तो वो जो एक्ट है वो है food safety and standards act 2006। ये बॉडी कौन से मंत्रालय के अंडर में आती है? तो ministry of health and family welfare के अंडर में आती है। Very very important one day examination के लिए इस पॉइंट को ध्यान रखना। तो FSSAI के बारे में कुछ बेसिक चीज़ तो आपने जान ली। अब दोस्तों यहाँ पे आपने ये ध्यान रखना है कि 2006 में जो यहाँ पर ये कानून आया था जिसके माध्यम से FSSAI नाम की बॉडी को बनाया गया, लेकिन 2006 से पहले भी हमारे पास में कई तरीके के वेरियस लॉज हुआ करते थे। उन सब लॉज को यहाँ पर रिप्लेस कर दिया था इस 2006 वाले लॉ ने। तो वेरियस लॉज कौन से हुआ करते थे, तो ये ध्यान रखना। Food standard and safety act 2006 ने हमारे पुराने वाले एक्ट जैसे कि prevention of food adulteration act 1954, ये उन्नीस सौ चौवन का कानून था पुराना वाला, जिसका मेन मकसद था खाने के अंदर जो मिलावटें हैं उसको रोका जाए। इसी प्रकार से एक और एक्ट था फ्रूट प्रोडक्ट्स ऑर्डर 1955 एक्ट। तो ये जो पुराने एक्ट हैं इनको रिप्लेस किया, इनको ख़त्म करने के बाद में ये food standards and safety act 2006 को लेकर आया गया था। अब एक और चीज़ दोस्तों, यहाँ पर ये जो FSSAI है ना, इसको हेड किया जाता है एक नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन के थ्रू। एक नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन इसको चलाते हैं, लेकिन उस चेयरपर्सन को अपॉइंट करती है हमारी central government. Again important point, ठीक है। या तो वो पर्सन यहाँ पर इस तरीके से होना चाहिए, या फिर वो पर्सन एक ऐसी पोजीशन पूरा होना चाहिए, मतलब कम से कम जो हमारी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया है ना, उनके अंदर जो सेक्रेटरी की रैंक होती है उस पोजीशन से नीचे के लेवल का तो वो पर्सन नहीं होना चाहिए। ये भी यहाँ पर एक कंडीशन है। और मैं आपको बता दूं, ये जो पूरी बॉडी है FSSAI, ये हमारे director general of health service के अंडर में नहीं आती है, ठीक है। कहने का मतलब है कि जो हमारा एक मंत्रालय है जिसके बारे में मैंने भी आपको बताया था, union ministry of health and family welfare, ठीक है, उस मंत्रालय के अंदर में एक director general of health service होते हैं। तो क्या उसके अंडर में FSSAI आता है? नहीं, ये आपने ध्यान में रखना है, ऐसा नहीं है, FSSAI उस व्यक्ति के अंडर में नहीं आता। अब आगे आते हैं, ये जो पूरी बॉडी है इसको क्यों लेकर आया गया, इसके पीछे का रीज़न क्या है? रीज़न यहाँ पर यह है कि जो भी यहाँ पर फूड है, है ना, फूड की manufacturing, storage, distribution, sale, import, इसको लेकर प्रॉपर नियम कानून लेकर आना, रूल्स एंड रेगुलेशंस लेकर आने का काम है FSSAI का। आपको पता होगा जो भी आप प्रोडक्ट परचेज करते हो, ठीक है, कहा जाता है कि वही प्रोडक्ट परचेज करना चाहिए जिसके ऊपर FSSAI का टैग हो, ठीक है, होता भी है ये।
तो इस बॉडी का मेन मकसद यही है कि यहाँ पर इंश्योर कर सकें कि भाई जो भी यहाँ पर खाना हाँ आज के समय पर स्टोर किया जा रहा है या मैन्युफैक्चर हो रहा है, जो भी काम हो रहा है, डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, सेल हो रहा है, इंपोर्ट हो रहा है, जो भी यहाँ पर खाना इस तरीके से यहाँ पर किया जा रहा है, ठीक है, वो कहीं ना कहीं बिल्कुल सेफ हो एक ह्यूमन कंजम्पशन के लिए। ये इसको इंश्योर करने का काम FSSAI का है। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है, इतना डिटेल से इसको पढ़ने की क्या ज़रूरत थी? इसके पीछे का रीज़न है UPSC का 2018 का ये वाला क्वेश्चन। 2018 में एक प्रश्न पूछा गया डायरेक्टली, क्या था कि कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। यहाँ पर आपको दो स्टेटमेंट्स दिए गए हैं, बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो food safety and standard act है 2006 का, क्या इसने prevention of food adulteration act 1954 को रिप्लेस किया था? तो कहोगे हाँ बिल्कुल सही बात है, क्योंकि अभी हमने पढ़ा था कि ये 2006 का जो कानून आया था इसने कई सारे पुराने लॉज को रिप्लेस करने के बाद में यहाँ पर अपनी जगह बनाई थी। तो पहला तो यहाँ पर स्टेटमेंट सही है। दूसरा स्टेटमेंट बोलता है कि जो ये FSSAI है, क्या ये director general of health service in the union ministry of health and family welfare के अंडर में आता है? ऐसा नहीं है, अभी आपको पढ़ाया गया था डिटेल से, इसके अंडर में ये नहीं आता है। इसमें एक चेयरपर्सन होता है जो कि डायरेक्टली यहाँ पर हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है। तो सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, पहला स्टेटमेंट सही है। अब दोनों स्टेटमेंट्स में से अगर हमें चेक करना हो तो यहाँ पर option number one only is the correct answer. ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया था। आई होप आपको ये बेहतरीन तरीके से जो पूरा का पूरा आर्टिकल है वो समझ में आ चुका है। चलो आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। ना दोस्तों अगला आर्टिकल एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट होने वाला है। यहाँ पर आप देख पाओगे स्पेशली यहाँ पर इसको जीएस पेपर नंबर 2 से आप लिंक कर सकते हो। क्या बात की जा रही है, देखो अब नोबेल प्राइज़ दिए जाने शुरू होने वाले हैं। तो नोबेल प्राइज़ 2023 का फिजियोलॉजी और मेडिसिन की फील्ड में इन दो व्यक्तियों को दिया जाएगा, इसका अनाउंसमेंट ऑलरेडी हो चुका है। ठीक है, तो ये अवार्ड यहाँ पर इनको दिए गए हैं। तो ये दो पर्सन जैसे यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, ये जो ऊपर फीमेल दिख रही है इनका नाम है कैटलिन कारिको, ये हंगरी से बिलोंग करती हैं, हंगेरियन बायोकेमिस्ट हैं। दूसरे यहाँ पर जो पर्सन आपको दिख रहे हैं इनका नाम है ड्रू वेसमैन, तो ये अमेरिकन फिजिशियन साइंटिस्ट हैं। ये दोनों ही पर्सन, इन दोनों का जो ड्यूओ है ना, इन्हीं को यहाँ पर ये 2023 का जो ये नोबेल प्राइज़ है फॉर फिजियोलॉजी एंड मेडिसिन वो दिया गया है। क्वेश्चन यहाँ पर यह रीज़न क्या है, क्योंकि किसी ना किसी कंट्रीब्यूशन की वजह से ये नोबेल प्राइज़ दिया गया होगा, सही बात है। तो इसके पीछे का रीज़न क्या था दोस्तों? रीज़न यहाँ पर यह है कि इन दोनों ने मिलकर कोविड नाइन्टीन के अगेंस्ट में, जो कोविड नाइन्टीन फैला था उसके अगेंस्ट में एक वैक्सीन बनाई थी, और वो जो वैक्सीन है वो है mRNA वैक्सीन। कौन सी वैक्सीन? mRNA वैक्सीन. ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाता है, डोंट वरी क्या होता है ये आगे मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो क्योंकि ये वैक्सीन काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव रही, इस वजह से यहाँ पर कह सकते हो ये इनको अवार्ड दिया गया इनके इस कॉन्ट्रीब्यूशन के बेसिस पर। दूसरी चीज़ दोस्तों ये भी है, ये जो फीमेल आपको दिख रही है ना, ये कहीं ना कहीं इस मेडिसिन के प्राइस में थर्टीन्थ वीमेन है, तेरहवें नंबर की वेमेन है जिनको यहाँ पर ये जो अवार्ड है specially for the medicine category ये दिया जा रहा है, ठीक है। और वैसे ये डुओ है, यानी कि ये और ये दोनों ने मिलकर यहाँ पर इस प्रकार का जो ये वैक्सीन डेवलप किया है, तो दोनों का एक पर्टिकुलर कॉमन कंट्रीब्यूशन है जिसकी वजह से कोविड नाइन्टीन से हो रही जो मृत्यु थी उसको कम की गई थी, जिस बेसिस पे यहाँ पर इनको ये अवार्ड दिया गया। अब बात क्लियर हो गई। अब समझते हैं यहाँ पर यह है कि सर ये M R N A vaccine exactly होती क्या है, ये समझना भी ज़रूरी है। देखो एम आर एन ए का मतलब होता है मैसेंजर आर एन ए। जैसे हमारे बॉडी के अंदर जीन होता है ना, राइबोन्यूक्लिक एसिड आर एन ए, वैसे यहाँ पर डी एन ए होता है डीऑक्सी राइबोन्यूक्लिक एसिड। तो हम बात कर रहे हैं आर एन ए की, तो यहाँ पर जो एम आर एन ए है बेसिकली वो है मैसेंजर राइबोन्यूक्लिक एसिड। ये क्या करता है, एम आर एन ए हमारे डी एन ए से कुछ इंस्ट्रक्शंस लेता है। हमारे डी एन ए से इंस्ट्रक्शंस लेने के बाद में हमारी कोशिकाओं में, हमारे सेल्स के अंदर प्रोटीन्स बनाने का काम करता है, समझ गए। और ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव तरीका है यहाँ पर किसी जैसे कोविड नाइन्टीन जैसा वायरस से लड़ने का। और वो किस तरीके से इफेक्टिव तरीका है, आओ मैं आपको थोड़ा सा और बैकग्राउंड डेटा के साथ में समझाता हूँ, जिससे यहाँ पर आपको एक बहुत ही शानदार सी जो क्लैरिटी है वो आने वाली है, ठीक है। तो एम आर एन ए वैक्सीन के बारे में दोस्तों हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। तो एम आर एन ए वैक्सीन क्या ये करता है, हमारे एम आर एन ए को, मैसेंजर आर एन ए को यूज़ करता है, हमारे सेल्स को टीच करता है कि कैसे एक प्रोटीन बनाना है। और वो प्रोटीन क्या करेगा, वो प्रोटीन हमारे इम्यून सिस्टम को और ज़्यादा मजबूत करने की कोशिश करेगा हमारे बॉडी के अंदर। और आपको पता है अगर हमारा इम्यून सिस्टम मजबूत हो जाता है किसी बैक्टीरिया वायरस के प्रति तो उससे आराम से वो लड़ सकता है। तो उस इम्यून रिस्पॉन्स को बहुत ज़्यादा मजबूत कर देना, और इम्यून रिस्पॉन्स जैसे ही बढ़ेगा क्या होगा, बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज़ बनना शुरू हो जाएंगी, एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस होंगी। और वो जो एंटीबॉडी बॉडीज़ हैं वो हमारे बॉडी के अंदर जो वायरस है या दूसरे बैक्टीरिया हैं उससे, उसके इन्फेक्शन से बचाने का काम करेंगी। तो इन एंटीबॉडीज़ का मेन काम क्या होता है, हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करवाना इन वायरस वगैरह से। ये वायरस हमारे बॉडी में एंटर करता है, उससे यहाँ पर बचाने का काम करना इन एंटीबॉडीज़ का। तो ये सारा काम कैसे हो रहा है, इस एम आर एन ए वैक्सीन की वजह से। इससे क्या होगा, हमारे सेल्स को यहाँ पर टीच किया जाएगा कि कैसे प्रोटीन बनना है, वो प्रोटीन क्या करेगा, हमारे इम्यून रिस्पॉन्स को और ज़्यादा मजबूत करेगा। इस वैक्सीन के अपने आप में दोस्तों एडवांटेजेस हैं। पहली चीज़, ये वैक्सीन नॉन इन्फेक्शियस वैक्सीन है, कोई यहाँ पर इसका ऐसा इन्फेक्शन नहीं है, कोई यहाँ पर ऐसा इसका यहाँ पर कोई डिसएडवांटेज नहीं देखने को मिलेगा। और कहने का मतलब यहाँ पर यह भी है कि ये वैक्सीन काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है बाकी सारे वैक्सीन्स के कंपैरिजन में। उसके साथ साथ इस वैक्सीन को पूरी तरह से यहाँ पर कह सकते हो ग्रो करने के लिए किसी दूसरे चीज़ की ज़रूरत नहीं है। फॉर एग्जांपल जैसे दूसरे वैक्सीन्स होते हैं उसको ग्रो करने के लिए हमें बैक्टीरिया की ज़रूरत होती है, एग्स की ज़रूरत होती है, वैसी कोई चीज़ की यहाँ पर आवश्यकता आपको नहीं पड़ने वाली है। इस वजह से हम इसको जल्द से जल्द बना भी सकते हैं और ज़्यादा कॉस्ट भी नहीं लगती है, आराम से अवेलेबिलिटी भी बनाई जा सकती है और ज़्यादा लोगों को यहाँ पर ये जो वैक्सीनेशन है वो दिया जा सकता है। ये यहाँ पर कहीं ना कहीं एम आर एन ए वैक्सीन की बात हम लोगों ने की है। I hope दोस्तों आपको ये एम आर एन ए वैक्सीन के बारे में कुछ अच्छी तरीके से जो पॉइंट्स है वो क्लियर हो चुके हैं। ये बेसिक पॉइंट्स आपको पीडीएफ में दे दिए जाएंगे, आप वहाँ से यहाँ पर इसको पढ़ लेना। नाउ क्वेश्चन यहाँ पर यह है, इसको पढ़ना ज़रूरी भी है क्योंकि इस तरीके के क्वेश्चन बनते रहते हैं। UPSC ने 2010 में एक क्वेश्चन पूछा, क्वेश्चन क्या था कि wide spread resistance of malaria parasite to drugs, यानी कि जो दवाइयाँ हम लोग दे रहे हैं जैसे कि क्लोरोक्विन, क्लोरोक्विन नाम की जो दवाई है ये मलेरिया से लड़ने का काम करती है। अब किसी इंसान को अगर मलेरिया हो जाता है, ये दवाई दी जाती है, तो यहाँ पर बोला यह जा रहा है कि इस दवाई के प्रति मलेरिया काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो गया, रेजिस्टेंट हो गया, तो फिर तो दोस्तों ये दवाई ज़्यादा इफेक्टिव रही नहीं मलेरिया के प्रति। तो इसी वजह से यहाँ पर कोशिश की गई मलेरिया की वैक्सीन बनाने के लिए ताकि इस मलेरिया से लड़ा जा सके। तो यहाँ पर क्वेश्चन में ये पूछा गया कि आखिरकार मलेरिया की वैक्सीन को बनाने में कितनी ज़्यादा कठिनाई हमको देखने को मिल जाती है। अगर एक इफेक्टिव मलेरिया वैक्सीन बनानी है तो ये काम इतना कठिन क्यों है, ये बताओ। नीचे आपको ऑप्शन दिए गए थे। ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि मलेरिया जो है जो प्लास्मोडियम की कुछ सेवरल स्पीशीज़ हैं उनकी वजह से होता है, या ऑप्शन नंबर बी, मलेरिया की वजह से यहाँ पर क्या होता है, जो एक पर्स एक पर्टिकुलर पर्सन है उसकी इम्यूनिटी डेवलप नहीं हो पाती है ताकि वो यहाँ पर मलेरिया को तुरंत मार सके, यानी कि नेचुरल तरीके से इस इन्फेक्शन को ख़त्म कर सके, यानी उसकी इम्यूनिटी काफ़ी कमज़ोर हो जाती है। थर्ड पॉइंट यहाँ पर, ये जो वैक्सीन है इसको यहाँ पर डेवलप किया जा सकता है केवल बैक्टीरिया के अगेंस्ट में, इस वजह से मलेरिया को नहीं मारा जा सकता। या फिर यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, जो एक पर्टिकुलर पर्सन है वो केवल एक इंटरमीडिएट होस्ट है, वो कोई यहाँ पर प्रॉपर डेफिनेटिव होस्ट नहीं है, ऐसा यहाँ पर आपसे दिया गया। तो ये कुछ कारण है, क्या इनकी वजह से मलेरिया की वैक्सीन नहीं बन सकती? इनमें से कौन सा मेन कारण है? मेन कारण यहाँ पर आपको ऑप्शन नंबर बी देखने को मिलेगा। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है क्योंकि यहाँ पर मलेरिया जो बीमारी है ना, ये एक जानलेवा बीमारी है। ये होती कैसे है? प्लास्मोडियम पैरासाइट्स, स्पेशली यहाँ पर जो मच्छर होता है, एक फीमेल मॉस्क्यूटो होता है जिसको हम लोग एनाफोलीज के नाम से जानते हैं। तो एनाफिलीज मॉस्क्यूटो के बारे में आज हम पढ़ेंगे भी थोड़ा सा, क्योंकि आगे मलेरिया को लेकर एक पर्टिकुलर आर्टिकल आया है, स्पेशली एक एडिटोरियल आया है, उसमें चार्ट दिया गया है। तो मलेरिया एक जानलेवा बीमारी है, कैसे फैलती है? प्लास्मोडियम पैरासाइट्स, जिसे मैंने बोला आपको आपको ठीक है। तो इन मच्छरों की वजह से यहाँ पर बीमारी फैलती है। जो मलेरिया पैरासाइट है ना दोस्तों, यहाँ पर इसकी क्षमता यह है, ये कहीं ना कहीं हमारे इम्यून सिस्टम से बच जाता है। अब इम्यून सिस्टम से बच जाता है या इम्यून सिस्टम काफ़ी कमज़ोर होता है, तो दोस्तों यहाँ पर इसी वजह से थोड़ा सा यहाँ पर डिफिकल्ट हो जाता है एक पर्टिकुलर वैक्सीन को बनाना, ठीक है, जो कि एक इंसान के इम्यून रिस्पॉन्स को इतना ज़्यादा बढ़ा दे, उतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर दे इम्यूनिटी को कि वो मलेरिया पैरासाइट हमारे इम्यून सिस्टम से बच ना पाए, उसको यहाँ पे मार दे। लेकिन ये काम करना थोड़ा सा यहाँ पर कठिन हो जाता है। लेकिन यहाँ पर जैसे बोला जाता है कि कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल नहीं है, लेकिन यहाँ पे बस खाली पूछा यह गया कि कठिन क्यों है, उसके पीछे का रीज़न एग्जैक्टली यही है, क्योंकि मलेरिया पैरासाइट के अंदर में एक क्षमता यह है कि वो कहीं ना कहीं हमारे इम्यून रिस्पॉन्स से बचने की बार बार कोशिश करता रहता है। समझ गए? ये मैंने आपको क्वेश्चन भी समझाया। फिलहाल आर्टिकल क्या था वो आप समझ गए, लेकिन आर्टिकल दोस्तों अभी ख़त्म नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे बात की जा रही है नोबेल प्राइज़ के बारे में, और आपको भी पता होना चाहिए कि नोबेल प्राइज़ एग्जैक्टली होते क्या हैं। यहाँ से भी काफ़ी क्वेश्चन बने हैं और जो वनडे एग्जामिनेशन होता है वहाँ पे तो यार भर भर के क्वेश्चंस बने हैं। तो नोबेल प्राइज़ के बारे में कुछ बेसिक डेटा। सबसे पहला, ये जो प्राइज़ है इनको किसने एस्टेब्लिश किया था? तो जो यहाँ पर अल्फ्रेड नोबेल हैं, जिन्होंने डायनामाइट का इन्वेंशन किया था, उन्होंने यहाँ पर ये जो नोबेल प्राइज़ है इनका इन्वेंशन किया या फिर इस प्राइज़ को एस्टेब्लिश किया है। इन्हीं के नाम पर यहाँ पर ये नोबेल प्राइज़ दिए जाते हैं, क्योंकि इनका नाम अल्फ्रेड नोबेल है। ये पर्टिकुलर पर्सन आपको यहाँ पे नजर आएंगे।
ठीक है, तो जिन भी व्यक्ति ने एक अलग से अपना कंट्रीब्यूशन दिया है सोसाइटी के अंदर में, उनको यहाँ पर ये प्राइज़ दिया जाता है। जो पहला पहला अवार्ड दिया गया था वो 1901 में दिया गया था। एक बात दोस्तों और ध्यान रखना, जो नोबल ये प्राइज़ दिया जाता है यह अलग अलग कैटेगरीज में दिया जाता है। वो कैटेगरीज कौन कौन सी हैं, यहाँ पर आपको वो कैटेगरीज देखने को मिलेंगी। ठीक है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, फिजियोलॉजी और मेडिसिन, जिसकी बात अभी हम लोगों ने आर्टिकल में की है। देन उसके बाद में लिटरेचर, देन उसके बाद पीस एंड देन उसके बाद में इकोनॉमिक साइंसेस। ये छः कैटेगरीज हैं जिसमें ये नोबेल प्राइज़ दिया जाता है। ठीक है, बात क्लियर हो गई। तो अभी यहाँ पर फिजियोलॉजी और मेडिसिन चर्चा में है, तो ये मैंने आपको एग्जैक्टली बताया। दोस्तों यहाँ पर जो भी नोबेल प्राइज़ की ये सेरेमनी होती है, ये सेरेमनी कहाँ पे होती है? ये सेरेमनी होती है स्टॉकहोम के अंदर, स्वीडन के अंदर स्टॉकहोम नाम की जगह है, वहाँ पर ये पूरा इवेंट चलता है हर साल दिसंबर में। तो इस साल भी दिसंबर में इवेंट चलने वाला है जब ये प्राइजेस दिए जाएंगे। अब ध्यान एक बात का आपने यहाँ पर रखना है, क्या रखना है? मैंने आपको जैसे बोला कि ये छः अलग अलग नोबेल प्राइजेज़ हैं, इनमें से physics, chemistry, physiology, medicine, literature और इकोनॉमिक साइंस, ये जो पांच हैं इनको अलग कर दो। ये जो पांच प्राइजेस हैं दोस्तों, ये तो स्वीडन के अंदर जो स्टॉकहोम में जो इवेंट चलता है उस दौरान दे दिए जाते हैं। बचा कौन सा? पीस वाला। जो ये पीस वाला छठा वाला प्राइज़ बचा, ये स्वीडन में नहीं दिया जाता है। ये कहाँ पे दिया जाता है दोस्तों? ये वाला जो पीस प्राइज़ होता है, नोबेल पीस प्राइज़, ये स्वीडन में ना देकर नॉर्वे के अंदर ओस्लो में दिया जाता है। लेकिन वो जो इवेंट चलते हैं वो एक ही दिन चलते हैं, यानी एक ही दिन में ही वो स्वीडन वाला इवेंट भी चल रहा होता है, नॉर्वे वाला भी। उसी दिन यहाँ पर बस खाली जो पीस प्राइज़ है वो नॉर्वे के अंदर ओस्लो में दिया जाता है। अब जितने भी यहाँ पर नोबेल लॉरिएट होते हैं उनको क्या क्या मिलता है? एक गोल्ड मेडल मिलता है, जैसे यहाँ पर आप देख पाओगे इस प्रकार का मेडल मिलता है जिसमें यहाँ पर अल्फ्रेड नोबेल का एक पिक्चर बना हुआ होता है, एक डिप्लोमा होता है और कुछ यहाँ पर पैसों का अवार्ड भी आपको देखने को मिलेगा। अब नोबेल प्राइज़ किसी पर्सन की मृत्यु के बाद नहीं दिया जाता, जैसे कई सारे प्राइजेस हैं जो एक इंसान की मृत्यु के बाद भी दिए जा सकते हैं, ये नहीं दिया जाता। ठीक है, उसके बाद यहाँ पर एक जो नोबेल प्राइज़ होता है ये कम से कम तीन लोग शेयर कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे अभी जो ये मेडिसिन फिजियोलॉजी है वो यहाँ पर इन दो पर्सन को दिया जा रहा है। समझ गए इस बात को? अब थोड़ा सा इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में बात करते हैं, क्योंकि यहाँ से भी आपसे वनडे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बन सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, पहले भारत नोबेल लॉरेट कौन है? भारतीय पहले भारतीय कौन है जिनको ये नोबेल प्राइज़ मिला था? वो है रविन्द्रनाथ टैगोर जी। इनको लिटरेचर की फील्ड में ये प्राइज़ मिला था, वो भी 1913 में। फिर उसके बाद में आपसे एक दूसरा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पहले भारतीय महिला कौन है जिनको ये प्राइज़ मिला था? तो first Indian women Nobel laureate की जब बात करेंगे तो वह है मदर टेरेसा। इनको शांति के लिए यहाँ पर ये पीस वाला प्राइज़ मिला था जो ओस्लो में दिया जाता है, ये मिला था 1979 में। तो पहले इंडियन नोबेल लॉरेट पूछा जाएगा तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी, पहली इंडियन वेमेन पूछा जाएगा तो यहाँ पे मदर टेरेसा। ये कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन हो गई जो कि प्रीलिम्स और वनडे एग्जामिनेशन में, देखो वनडे एग्जामिनेशन में यहाँ से, से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, बहुत ज़्यादा मात्रा में बनते हैं। मैंने आपको हर एक तरीके से बताने की कोशिश की है। अब देखो UPSC कैसे पूछ सकता है ये भी मैं आपको एक तरीका दिखा देता हूँ, क्योंकि नोबेल प्राइज़ को लेकर इतिहास में कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दिखाऊंगा, UPSC ने 2008 में यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा। क्वेश्चन ये था कि एक नोबेल प्राइज़ विनर साइंटिस्ट जिनका नाम है जेम्स डी वॉटसन, इनको ये प्राइज़ दिया गया था, ये किस आ, काम के लिए जाना जाता है, मतलब कि किस एरिया में यहाँ पर ये जो काम करते हैं उसकी वजह से यहाँ पे जाने जाते हैं। तो किस फील्ड के लिए यहाँ पर जाने जाने वाले व्यक्ति हैं, तो ऑप्शन नंबर डी जो हमारा जेनेटिक्स वाली कैटेगरी है उसके लिए यहाँ पर ये जाने जाते हैं और उसी के लिए यहाँ पर इनको ये जो प्राइज़ है ये दिया गया था। ऐसे ही साल 2008 में यहाँ पर UPSC ने एक और सवाल पूछ लिया। क्वेश्चन ये था कि नीचे दिए गए साइंटिस्टों में से कौन से एक ऐसे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने नोबेल प्राइज़ फिजिक्स का अपने बेटे के साथ शेयर किया था, तो वो कौन से व्यक्ति हैं ऐसे यहाँ पे आपसे पूछा गया। तो option number C William Henry Bragg आपको देखने को मिलेंगे। इन्होंने अपना जो नोबेल प्राइज़ इन फिजिक्स है वो अपने सन के साथ में शेयर किया। ठीक है, नाउ आगे आते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें आएंगी तो वो आपको बता दी जाएंगी, बट अभी के लिए ये मैंने आपको बताया पर्टिकुलर डिटेल्स। नेक्स्ट आर्टिकल पर आएंगे, लेकिन दोस्तों नेक्स्ट आर्टिकल पर बढ़ने से पहले एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है आप सभी लोगों के लिए। अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो तो आपके पास में एक बढ़िया चांस है इसको ज्वाइन करने का। क्वेश्चन यह है कि पेड ग्रुप के अंदर क्या दिया जाता है। जैसे आपने अभी देखा, मैंने आपके साथ में दो आर्टिकल डिस्कस किए, FSSAI वाला आर्टिकल डिस्कस किया और दूसरा हम लोगों ने यहाँ पर डिस्कस किया नोबेल प्राइज़ वाला। इसमें मैंने आपको बैकग्राउंड कंटेंट दिखाया, उसी बैकग्राउंड डेटा से ही आपका जो एग्जामिनेशन के अंदर क्वेश्चन है वो बनने वाला है। जैसा पहले 2022 और 2023 में भी एग्जैक्टली ऐसा ही हुआ है। तो वो सारा कंटेंट यहाँ पे जो पीडीएफ में दिया जाता है इसको मैनेज करना थोड़ा सा मुश्किल है, तो उसी कंटेंट को प्रिंटेबल फॉर्म के पीडीएफ में कन्वर्ट करके आपको इस ग्रुप में प्रोवाइड करवाया जाता है। वो जो पीडीएफ है वो हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में प्रोवाइड करवाई जाती है। तो अगर आप लोग चाहते हो कि मुझे नोट्स ना बनाना पड़े, मैं सीधा यहाँ पे पीडीएफ से पढ़ लूँगा, पीडीएफ में सारी डिटेल्स होनी चाहिए, तो वो यहाँ पर हिंदी और इंग्लिश की पीडीएफ्स आपको जो कि प्रिंटेबल फॉर्म की है, चाहो तो प्रिंट आउट निकलवा सकते हो, ना चाहो तो आप उसमें पढ़े रहने दो, किसी भी डेट का ओपन करके आप देख सकते हो। तो उस तरीके से यहाँ पर इस ग्रुप को ऑर्गेनाइज़ किया गया है। और इस ग्रुप को ज्वाइन करने का दोस्तों जो अमाउंट है वो बहुत ही मिनिमम है, just 499 for the life time access. आपने एक ही बार केवल इन्वेस्टमेंट करना है, दोबारा कोई पैसा इन्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। और इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए सीधा व्हाट्सएप पर जाना, व्हाट्सएप पर आपको एक नंबर दिया गया है 8534873368। इस नंबर पर मैसेज कर देना कि मुझे ग्रुप ज्वाइन करना है, आपको वहाँ से रिप्लाई आएगा, पेमेंट का प्रोसेस बताया जाएगा और पेमेंट के प्रोसेस के साथ साथ आपको एक डेमो वीडियो का लिंक मिलेगा। पूरे डेमो वीडियो का आप अच्छे से देखना कि मुझे इस ग्रुप के एग्जैक्टली क्या फ़ायदे हो सकते हैं, उसके बाद जाके अपना डिसीजन लेने के बाद में अपना पेमेंट करना। ठीक है, चलो आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। लेकिन वेट रुको यार, एक बात और है, मेक श्योर क्या करो कि वीडियो पे यार लाइक का बटन प्रेस कर दिया करो। हमारा टारगेट होता है 5000 लाइक्स का। मेरी हर तरीके से कोशिश है कि मैं आपको बेटर से बेटर कंटेंट प्रोवाइड करवाऊँ। आप 5K like को क्रॉस करवा के सपोर्ट कर सकते हो। साथ ही साथ में अगर आप मेरे साथ में इंस्टाग्राम पे जुड़ना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पे जाना, सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे ऑलरेडी 13,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी मेरे साथ में पर्सनली जुड़ सकते हो।
तो चलिए आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला article GS paper number two health के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो WHO that is World Health Organization, इन्होंने यहाँ पर एक मलेरिया वैक्सीन को अप्रूवल दे दिया है। उसके कुछ ट्रायल्स और होंगे, देन उसके बाद में वो जो वैक्सीन है वो अवेलेबल हो जाएगी। तो कहोगे अभी तो थोड़ा बहुत पढ़ा था हमने, हाँ बिल्कुल, अभी हमने यही पढ़ा था कि मलेरिया की वैक्सीन बनाना इतना आसान नहीं है, ठीक है, क्योंकि मलेरिया जो प्लास्मोडियम पैरासाइट है उसकी वजह से फैल रहा है और वो हमारे इम्यूनिटी से बचने का काम करता है बार बार पैरासाइट। तो फाइनली यहाँ पर एक मलेरिया वैक्सीन को तैयार किया गया है और अच्छी बात यह है कि यहाँ पर इंडिया का भी एक बहुत बड़ा रोल है। तो दोस्तों उस वैक्सीन का नाम क्या है, नंबर वन पॉइंट, उस वैक्सीन का नाम है R two one matrix M malaria vaccine. इस वैक्सीन को किसने डेवलप किया है, तो यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड, साथ ही साथ में सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने यहाँ पर इसको डेवलप किया है, ठीक है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो कि भारत का इंस्टीट्यूट है, इन दोनों ने मिलकर इसको डेवलप किया। डब्ल्यू एच ओ ने यहाँ पर बहुत सारी इसकी टेस्टिंग भी की है। टेस्टिंग करने के बाद में डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूवल दे दिया है कि हाँ ठीक है, इस वैक्सीन को हम लोग थोड़ा सा अभी और एक आध एक आध टेस्टिंग और होगी, उसके बाद यहाँ पे हम लोग रिलीज़ करेंगे। तो ये जो मलेरिया वैक्सीन है दोस्तों, इसको रेकमेंड कर दिया गया है यूज़ के लिए, लेकिन उसके साथ साथ डब्ल्यू एच ओ ने यहाँ पर एडिशनली कुछ और अप्रूवल्स की मांग की है। उन्होंने यहाँ पर बोला है कुछ और अप्रूवल्स होंगे और वो टेस्ट पास करने के बाद में जल्दी या फिर नेक्स्ट ईयर तक, अगले साल तक ये वैक्सीन मार्केट में अवेलेबल करवा दी जाएगी, जो कि मलेरिया को ठीक करने की ताकत रखती है। इससे फ़ायदा क्या होगा? इससे फ़ायदा यहाँ पर यह होगा दोस्तों कि हम मलेरिया से पीड़ित लोगों को बचा सकेंगे, क्योंकि मलेरिया से कई सारे लोगों की मृत्यु भी हो रही है। तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि हम लोग क्या करेंगे, इस मलेरिया की वैक्सीन का जो प्रोडक्शन है उस प्रोडक्शन को बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ कर देंगे जैसे यहाँ पर इसके प्रोडक्शन की बारी आएगी, क्योंकि अभी कुछ एडिशनल अप्रूवल्स होंगे, देन उसके बाद में जल्दी प्रोडक्शन अप्रूवल दिया जाएगा, देन उसके बाद में इसकी मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट होगी, अगले साल यहाँ पर ये मार्केट में आ जाएगी और उस उसके अगले साल यहाँ पर कहीं ना कहीं इसकी मैन्युफैक्चरिंग को डबल कर दिया जाएगा, क्योंकि मलेरिया का जो रिस्क है वो हमारे आज के समय पर दुनिया भर में बहुत ही ज़्यादा हाई है, ठीक है। और मलेरिया से बचाने के लिए यहाँ पर हमारे पास में कोई ऐसी प्रॉपर वैक्सीन नहीं है, बट अभी यहाँ पर ये न्यूज़ में आ चुकी है कि भाई इसको भी अप्रूवल मिल चुका है। नाम ध्यान रखना, matrix M malaria vaccine. Question यहाँ पर यह है, ये मलेरिया इतनी खतरनाक बीमारी कैसे बन गया? रीज़न दोस्तों यहाँ पर यह है कि आप मलेरिया को जब देखोगे तो ये नज़र आएगा कि इसका ट्रांसमिशन एग्जैक्टली होता कैसे है, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप देखोगे तो सबसे नंबर वन पॉइंट ये है, मच्छर जो है ना, जो कि कहीं ना कहीं एक इन्फेक्टेड मॉस्क्यूटो होगा, एक इन्फेक्टेड मच्छर होगा जो कि यहाँ पर इस मलेरिया को ट्रांसमिट करता है। ये किसी इंसान के ऊपर बैठा और उसने के बाद यहाँ पे उसको काट लिया और वो जो इन्फेक्टेड मॉस्क्यूटो है उसने अपने अंदर से वो जो मलेरिया है वो एक इंसान के अंदर ट्रांसमिट कर दिया। अब जैसे यहाँ पर वो मलेरिया एक पर्टिकुलर व्यक्ति के अंदर पहुँचा, उसके बाद क्या होगा, जो ये पैरासाइट, जो पैरासाइट यहाँ पर इस मच्छर ने हमारे बॉडी में डाल दिया है, वो पैरासाइट सीधा हमारे लीवर तक पहुँचेगा और लीवर तक पहुँचने के बाद में वहाँ पे 10 से 4 सप्ताह तक रुकने वाला है। अपने आप को वो जो पैरासाइट है वो और ज़्यादा मजबूत करने वाला है।
फिर क्या होगा, फिर वो पैरासाइट हमारे लिवर को छोड़कर हमारे आरबीसीज को, that is red blood cells को बुरी तरह से इन्फेक्ट करने की कैपेबिलिटीज़ रखता है। फिर हमारे आरबीसीज को वो क्या करेगा, इन्फेक्ट कर देगा। ये तब होगा, मतलब ये सिचुएशन जैसे जैसे होने लगेगी और इसके बाद क्या होगा, मलेरिया के जो सिम्टम्स है, जो लक्षण है, वो हमको दिखने शुरू हो जाएंगे। ठीक है, फिर उसके बाद में क्वेश्चन ये है कि वो जो पर्टिकुलर इंसान जिसको मलेरिया हुआ हुआ है वो बाकी मच्छरों को अफेक्ट कर सकता है। यानी कि एक मलेरिया क्या है, एक पर्टिकुलर पर्सन है जिसको ये मलेरिया हो गया है। अब मान लो यहाँ पर एक दूसरा मच्छर उसके वो काटने आता है और वो मच्छर अनइन्फेक्टेड है, उसके ऊपर कोई भी यहाँ पर इन्फेक्शन नहीं है उसके अंदर, लेकिन वो यहाँ पर उस मलेरिया वाले इंसान को काट लेता है। काटने के बाद यहाँ पर क्या होगा, वो जो मॉस्क्यूटो है वो इस मलेरिया को दूसरे इंसानों में फैला सकता है। इसको काटने के बाद में वो मच्छर इन्फेक्टेड हो गया, फिर वो मच्छर दूसरे मच्छरों को, सॉरी दूसरे इंसानों को इन्फेक्ट कर सकता है। तो ये बेसिकली पूरी की पूरी मलेरिया की साइकिल चलती है। इस प्रकार से जो ट्रांसमिशन है वो हमको नज़र आता है। अब क्वेश्चन यहाँ पर है कि मलेरिया किसी को हो जाए तो उसमें सिम्टम्स क्या दिखाई पड़ते हैं, लक्षण क्या दिखाई पड़ते हैं। तो सबसे पहला यहाँ पर हेडेक, सर में दर्द, ड्राई कफ होने लगेगा, स्वेटिंग होने लगेगी, पेट में दर्द होने लगेगा, बुखार बहुत तेज़ आने लगेगा, हमारे स्प्लीन का साइज़ बढ़ने लगेगा, किडनी फेलियर हो सकता है, मसल्स और बैक में बहुत ही ज़्यादा पेन होता है। ये सारे के सारे यहाँ पर लक्षण हैं मलेरिया के। लेकिन कहानी दोस्त अभी ख़त्म नहीं हुई है, क्योंकि यहाँ पर मलेरिया के बारे में कुछ और बेसिक इन्फॉर्मेशन हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहली, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ कि मलेरिया होता है कैसा, एक पैरासाइट है जिसको हम लोग प्लास्मोडियम पैरासाइट का नाम देते हैं। ठीक है, ये मलेरिया ज़्यादातर अफ्रीका, साउथ अमेरिका और एशिया की कुछ कंट्रीज़ में हमको देखने को मिल जाता है। ये जो पैरासाइट है ये एक इन्फेक्टेड मच्छर की वजह से फैलता है। और दोस्तों ध्यान रखना, मलेरिया जो फैलता है ये एक फीमेल मच्छर की वजह से फैलता है, एक फीमेल मच्छर। और फीमेल मच्छर का नाम क्या है, एनोफिलीज मॉस्क्यूटो, एनोफिलीज नाम है। यहीं पर मैं आप लोगों से एक सवाल और पूछूंगा, डेंगू भी यहाँ पर एक मच्छर की वजह से फैलता है, वो जो डेंगू है वो किस मच्छर की वजह से फैलता है? फटाफट उस मच्छर का नाम नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दो, आपको पढ़ाया गया है पहले, याद होगा। ठीक है, तो ये यहाँ पर आपको फीमेल मॉस्किटो के बारे में पता चल गया। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि जब एक मॉस्किटो एक पर्सन को काटता है, वो पैरासाइट उसके खून में पहुंचता है, वो उसके लीवर तक पहुंचता है, देन उसके बाद में कुछ समय पर वो कहीं ना कहीं हमारे रेड ब्लड सेल्स के अंदर को इन्फेक्ट करके पूरी तरह से बॉडी में मलेरिया फैल जाता है। क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इसके सिम्टम्स क्या हैं, इसके एग्जैक्ट लक्षण क्या देखने को मिलते हैं। सबसे पहला लक्षण, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ यार, अब वैसे मैंने आपको फोटोज़ में दिखा दिया ऑलरेडी, तो इसमें कुछ ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, ये ध्यान रखना, मलेरिया के जो पैरासाइट्स होते हैं ना दोस्तों, उसके भी कुछ प्रकार होते हैं। कितने प्रकार? चार प्रकार होते हैं। जैसे कि यहाँ पर Plasmodium vivax, P ovale, P malaria और पी फैल्कीपैरम। लेकिन जो सबसे ज़्यादा न्यूज़ में रहता है वो प्लास्मोडियम वाइवैक्स न्यूज़ में रहता है। इंडिया का क्या सिनेरियो है, भारत में क्या केसेस आपको देखने को मिलेंगे? तो दोस्तों भारत के अंदर कहीं ना कहीं, मतलब दुनिया में जितने भी मलेरिया के केस हैं, जितने भी केस हैं, उसके दो परसेंट केसेस इंडिया में हैं।
इंडिया के अंदर भी यहाँ पर एक बहुत बड़ा बर्डन है। ये मैंने आपको दुनिया की बात बताई, लेकिन जब बात करते हैं साउथ ईस्ट एशिया की तो कहीं ना कहीं इंडिया का जो बर्डन है थोड़ा ज़्यादा बढ़ जाता है। साउथ ईस्ट एशिया में केवल देखोगे तो इंडिया में ज़्यादा केसेस 85.2% के आसपास केसेस हैं मलेरिया के। भारत में सबसे ज़्यादा जो मलेरिया के केसेस है वो प्लास्मोडियम वाइवेक्स वाला मलेरिया सबसे ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। अब मलेरिया को टैकल करने के लिए, इससे लड़ने के लिए हमारे पास में आ, कुछ इनिशिएटिव्स हम लोगों ने स्टार्ट किए हैं। फॉर एग्जांपल 2017 से लेकर 22 के लिए एक इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया, national strategic plan for malaria elimination. Then उसके बाद में एक और इनिशिएटिव है वो है national framework for malaria elimination. तो ये इनिशिएटिव्स के बारे में ध्यान रखते हो रख सकते हो, मेंस के अंदर में इनिशिएटिव्स कई बार पूछे जाते हैं, समझ गए। तो ये भी हमने आर्टिकल पूरी तरह से ख़त्म किया, आर्टिकल प्लस उसका बैकग्राउंड डेटा वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। आपको अगला आर्टिकल देखने को मिल जाएगा ये वाला, ये भी हमारे जीएस पेपर नंबर 2 हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। कुछ बेसिक चीज़ें हैं, ज़्यादा कुछ खास चीज़ें नहीं हैं, लेकिन छोड़ नहीं सकते हैं, वो बात अलग है। तो दोस्तों यहाँ पे बात की जा रही है एनएमसी। एनएमसी हाल ही में न्यूज़ में भी था। एनएमसी का मतलब है नेशनल मेडिकल कमीशन। तो इन्होंने यहाँ पर एक इंस्पेक्शन किया, एक इन्वेस्टिगेशन किया कॉलेजेस को लेकर, जो मेडिकल कॉलेजेस हैं, और मेडिकल कॉलेजेस को देखते हुए वहाँ पे इंस्पेक्शन करते हुए इन्होंने ये पाया कि लगभग कितने 246, 246 मेडिकल कॉलेजेस ऐसे हैं जहाँ पर प्रॉपर नंबर में फैकल्टी यानी जो टीचर्स हैं वो प्रेजेंट नहीं हैं। और प्लस जितने भी कॉलेजेस ये पाए गए 246 कॉलेजेस, इसमें से आप देख पाओगे सभी कॉलेजेस के अंदर में बच्चों की अटेंडेंस 50% भी नहीं है। ये चीज़ यहाँ पर पाई गई। तो मतलब कॉलेज किस बेसिस पे चल रहा है, ना ही फैकल्टी मेंबर्स है, ना ही बच्चे का एडमिशन हो पा रहा है, सॉरी बच्चों का अटेंडेंस ना ही प्रॉपर है, तो वो कॉलेज चल किस बेसिस पे रहा है, और कहने को वो मेडिकल कॉलेज है। तो इस वजह से यहाँ पर जो नेशनल मेडिकल कमीशन है, इन्होंने यहाँ पर ये जो पूरा का पूरा इन्वेस्टिगेशन है वो उठाया है। और हाल ही में यहाँ पर नेशनल मेडिकल कमीशन ने यहाँ पर एक करोड़ रुपए का, कितना, वन करोड़ रुपीस का जो ये मेडिकल कॉलेजेस के ऊपर पेनल्टी है वो चार्ज की है, क्योंकि ये medical colleges national medical commission के तहत जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं उनका फॉलो नहीं कर रहे हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर एनएमसी को बनाया इसलिए गया है ताकि जो मेडिकल कॉलेजेस हैं उनके लिए कुछ नियम कानून रखे जाएं, उनके लिए कुछ स्टैंडर्ड्स सेट किए जाएं, बट वो स्टैंडर्ड्स आज के समय पर जो कमीशन ने सेट किए हैं वो इन कॉलेजेस ने फॉलो नहीं किए, जिस वजह से वन करोड़ रुपीज़ की पेनल्टी इन मेडिकल कॉलेजेस के ऊपर लगाई गई, समझ गए। क्योंकि यहाँ पर दोस्तों मेडिकल कॉलेज में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है कि एक क्वालिटी मेडिकल एजुकेशन ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भारत के कॉमन लोगों को एक अच्छा ट्रीटमेंट देने के लिए। अगर यहीं से ही बच्चा नहीं पढ़ेगा या यहीं पे प्रॉपर उसको फैसिलिटी नहीं मिलेगी या प्रॉपर पढ़ाई नहीं हो पाएगी तो आगे वो हेल्थ सेक्टर का किस तरीके से ध्यान रख सकता है, समझ गए। तो ये पर्टिकुलर पूरा आर्टिकल न्यूज़ में था। नाउ इसी के बेसिस पे हमें एग्जामिनेशन के लिए जो पढ़ना है वो है नेशनल मेडिकल कमीशन एग्जैक्टली ये क्या है, कैसे काम करता है, और थोड़ा सा बेसिक चीज़ें समझेंगे क्योंकि एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो ये हाल ही में न्यूज़ में था। न्यूज़ में क्यों था, उसके पीछे का रीज़न दोस्तों यहाँ पर यह है कि नेशनल मेडिकल कमीशन जो है ना, जो भारत का ये कमीशन है इसको कहीं ना कहीं World Federation of for Medical Education का एक जो दर्जा है इसकी इसकी तरफ से जो रिकग्निशन है वो दिया गया है दस साल के लिए। इस वजह से यहाँ पर ये चर्चा में भी था। तो क्या है एनएमसी? आओ यहाँ पर ये तीन पॉइंट्स है जिसको ध्यान में रखना है। पहला, इस एनएमसी को बनाया गया है पार्लियामेंट के एक कानून के तहत। उस कानून को हम लोग यहाँ पर जानते हैं किस नाम से, नेशनल मेडिकल कमीशन एक्ट 2019 के, के नाम से। दूसरा, जो ये नेशनल मेडिकल कमीशन है ये इंडिया का एक टॉप रेगुलेटर की तरह काम करता है। ठीक है, हमारे मेडिकल एजुकेशन जितने भी प्रैक्टिसेस हैं पूरे मेडिकल एजुकेशन को कंट्रोल करने का काम करता है। उसके बाद में यहाँ पर जो ये एनएमसी है इसका मेन काम है हमारे हेल्थ केयर एजुकेशन सेक्टर के लिए कुछ नियम कानून को सेट करना, जैसे मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो एनएमसी का मेन मकसद यही है कि हमारे देश में, हमारे पूरे कंट्री के अंदर में जो मेडिकल एजुकेशन है उसकी क्वालिटी को एक अल्टीमेट लेवल पर पहुँचाया जा सके। समझ गए? तो ये था पर्टिकुलर हमारा पूरा का पूरा आर्टिकल। कुछ बेसिक पॉइंट्स है वो मैंने आपको बता दिए। नाउ आते हैं Editorial Discussion पे। तो editorial discussion from the relevant newspapers, तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स आपको मिलेंगे जो आप एग्जाम में आपको सीधा स्पेशली फॉर मेंस पर्सपेक्टिव आपको हेल्प कर सकते हैं। नंबर वन एडिटोरियल, सबसे पहले एडिटोरियल हमारे The Hindu का ही है। यहाँ पर बात की जा रही है counting death in India's prisons. Bharat के अंदर में जो जेल हैं, जो प्रिजन्स हैं, वहाँ पर डेथ हो रही है, जो कैदियों की मृत्यु हो रही है। और डेथ के पीछे का जो कारण है दोस्तों वो नेचुरल और अननेचुरल दो कारण हैं। एक तो नेचुरली डेथ हो रही है, नेचुरल में यहाँ पर भूकंप आ गया उसकी वजह से यहाँ पर कोई इशू हुआ, ठीक है, बाढ़ आ गई इसकी वजह से कोई यहाँ पर इशू हुआ, मतलब ऐसा यहाँ पर दिया गया है। या एक्सीडेंटल डेथ की बात की जा रही है, एक बाढ़ की बात नहीं कर रहे हैं हम, भूकंप की बात कर रहे हैं, या कोई स्नेक स्नेक बाइट हो गया, सांप ने काट लिया, या कोई इंजरी हो गई, या अल्कोहल का कंजम्पशन कर लिया, ड्रग का कंजम्पशन कर लिया, ठीक है, तो इसकी वजह से यहाँ पर वो जो डेथ हुई है वो नेचुरल डेथ है। लेकिन अननेचुरल डेथ में सबसे जो अव्वल नंबर पर रीज़न है वो है ये। ये जो स्पेलिंग है फटाफट देख लो, क्योंकि मैं बोलूँगा नहीं, क्योंकि यूट्यूब वैसे ही रोक देगा जैसे मैंने अगर ये बोल दिया तो। ये जो वर्ड आपको दिख रहा है ना, ठीक है, ये है यहाँ पर एक रीज़न, समझ गए, क्योंकि यूट्यूब की अपने कुछ रेस्ट्रिक्शंस हैं, अगर मैंने ये वर्ड दो तीन बार यूज़ कर लिया तो वहीं पर वीडियो रुक जाएगा, फिर जब आप ओपन करोगे ना तो आपको अप्रूवल दे दे के दो बार तब यहाँ पे ओपन होगा ये। तो इस वजह से मैं बोल नहीं रहा हूँ, आप इसको चेक कर सकते हो, ठीक है। ये यहाँ पर एक अननेचुरल तरीका है और यही तरीका सबसे ज़्यादा यहाँ पे नज़र आ रहा है। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ पर एक चार्ट दिया गया है हमें, ये चार्ट को फटाफट देखते हैं क्या बोला जा रहा है, आओ समझते हैं। दोस्तों दोस्तों यहाँ पे बोला यह जा रहा है कि अगस्त में, यानी इस साल के अगस्त के महीने की अगर हम लोग बात करते हैं तो सुप्रीम कोर्ट की कमेटी ने, एक कमेटी है जो कि बेसिकली प्रिजन रिफॉर्म्स को लेकर काम कर रही है, यानी कि जो हमारे जेल हैं इन जेलों में सुधार किया जाए इसके लिए काम कर रही है। उस कमेटी ने यहाँ पर यह पाया कि अननेचुरल डेथ हो रही है, उसके पीछे का रीज़न वही वर्ड जो मैंने आपको बताया था, ये सबसे ज़्यादा मेन कारण है और हमें इसको रोकना होगा, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों जो नेचुरल डेथ हो रही है, नेचुरल डेथ की संख्या सबसे ज़्यादा अगर आपको नजर आएगी तो वह उत्तर प्रदेश के अंदर में, उसके बाद बिहार, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका, ये आप देख पाओगे चालीस डेथ हुई आंध्र प्रदेश में, सिक्सटी फोर झारखंड में, one forty four sorry one forty one Bangladesh में, सॉरी वेस्ट बंगाल में 439, उत्तर प्रदेश में, पंजाब में 145, इस प्रकार से यहाँ पे कुछ नंबर्स दिए गए हैं। और अननेचुरल डेथ की बात करेंगे, अननेचुरल डेथ का मैप देखोगे तो अगेन उत्तर प्रदेश फिर से टॉप पर है, देन उसके बाद में वेस्ट बंगाल हो गया, देन बिहार, मध्य प्रदेश, गुजरात, पंजाब, महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरला। यहाँ पे कुछ नंबर्स भी यहाँ पर दिए गए हैं कितनी कितनी मृत्यु हुई है। ये रोड्स, ये जो पूरी रिपोर्ट आई है इसके पीछे का सोर्स क्या है, वो है NCRB, national crime sorry control bureau. तो अब यहाँ पर ना ये बॉडी जो है इसने ये सारा सारा जो डेटा है वो हमको यहाँ पर दिया है। तो नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो का कहना यहाँ पर यह है कि नेचुरल डेथ और अननेचुरल डेथ कैदियों की बहुत ज़्यादा हुई है जेल के अंदर में, ऐसा कमेटी ने यहाँ पर पाया है। तो हमें कहीं ना कहीं ओवरऑल प्रिजन रिफॉर्म्स की आवश्यकता है, यानी पूरे के पूरे जेल सिनेरियो के अंदर में सुधार की आवश्यकता है। और इसी के लिए दोस्तों आपको पता होगा अभी पिछले कुछ समय पर एक मॉडल न्यूज़ में था जिसको हम लोग बोलते हैं मॉडल प्रिजन्स एक्ट 2013, यह 2023 का कानून है। तो क्या है मॉडल प्रिजन एक्ट वो भी समझेंगे, लेकिन उससे पहले कुछ बेसिक डेटा है प्रिजन्स को लेकर, वो हमारे लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बस स्क्रीन पर नीचे देखते हुए चलना, आपको मज़ा आ जाएगा सारे पॉइंट्स जानकर, क्योंकि मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है। सीधा आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवाया जा रहा है, इसके अलावा आपने कुछ नहीं पढ़ना है। आपसे अगर पूछा जाए कि आखिरकार हमारे पूरे जेल सिनेरियो में क्या इशूज़ हैं, क्या समस्याएं जेल से संबंधित, तो पहली समस्या क्या बताओगे, पेंडेंसी ऑफ केसेस। दोस्तों 2022 का जो भी रिकॉर्ड है उस बाईस 2022 के रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग देखोगे तो लगभग 4.7 करोड़ से ज़्यादा जो केसेस हैं भारत के कोर्ट के अंदर में वो अभी पेंडिंग पड़े हुए हैं। और साथ ही साथ में नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के अकॉर्डिंग बात करोगे तो 67.2% of total prison population India में जो है वो है ट्रायल प्रिजनर्स, यानी कि जितने भी यहाँ पर कैदी इंडिया में देखने को मिलते हैं उस टोटल कैदी का 67.2% यानी कह सकते हो इतना परसेंट, इतने जो कैदी हैं दोस्तों ये सारे के सारे अंडर ट्रायल के अंदर पकड़े गए हैं। अंडर ट्रायल मतलब वो अभी कैदी सबूत के साथ में साबित नहीं हुए हैं, उन पर केवल ट्रायल चल रहा है। तो इस प्रकार के कई सारे कैदी भी आपको देखने को मिल जाते हैं, वो क्योंकि अभी केसेस पेंडिंग पड़े हुए हैं, केसेस की सुनवाई प्रॉपर हो ही नहीं पाई है, डिले पे डिले हो रहा है, इस वजह से यहाँ पर अंडर ट्रायल के केस में उनको रख रखा है। तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा रीज़न है जिसकी वजह से जेलों की समस्याएं और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। दूसरा यहाँ पे जो बताया जा रहा है, जो समस्या है वो है colonial nature and obsolete laws. दोस्तों यहाँ पे आज भी अगर आप पूरा जेल का सिनेरियो देखोगे, इंडिया का क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम देखोगे तो वो अंग्रेजों से इंस्पायर्ड है। अंग्रेज दे के चले गए, वही सिस्टम आज भी हम चला रहे हैं एग्जैक्टली अगर मैं बोलूँ तो। तो इसी के कॉन्टेक्स्ट में कहीं ना कहीं ये चीज़ें हमें बदलनी होंगी। उन्नीस सेंचुरी के उन्नीसवें सेंचुरी के जो, जो कानून है वो इक्कीसवें सेंचुरी में काम करेंगे, ये ऐसा हो नहीं सकता। वो लॉज बहुत पुराने अंग्रेज़ों के ज़माने के, उसको हमें चेंज करना होगा अपने हिसाब से, इस चेंजिंग समय के हिसाब से, इस पैटर्न के हिसाब से हमें यहाँ पर नए लॉज को लेकर आना पड़ेगा।
ये दूसरी समस्या। तीसरी समस्या inhumane behaviour and behind bars, यानी कि पिछले कुछ समय में बहुत सारे जो क्रिटिक्स हैं उन्होंने यहाँ पर लगातार कंप्लेंट की है कि जेलों के अंदर में जो स्टाफ है ना वो कई बार बहुत बुरा व्यवहार कर रहे हैं। कई बार यहाँ पर कस्टडी में एक इंसान को रखा जाता है, उसके साथ रेप हो जाता है, कस्टडी में इतना मारा पीटा जाता है, उसकी डेथ हो जाती है। तो इससे कहीं ना कहीं जो प्रिजनर्स के, एक कैदी के ह्यूमन राइट्स हैं, उसके जो मानव अधिकार है, उनका भी उल्लंघन हो रहा है, उनका भी वॉयलेशन हो रहा है। तो ये भी यहाँ पर एक समस्या है। फिर एक समस्या आती है ओवर क्राउडिंग की, ये मैं आपको थोड़े दिनों पहले भी पढ़ा चुका हूँ। बहुत सारे जो जेल हैं भारत के अंदर में वो ओवर क्राउडेड है, कह सकते हो कि एक लिमिट से ज़्यादा कैदी भरे हुए हैं। उसके पीछे का एक रीज़न ये भी है क्योंकि बहुत सारे जो प्रिजनर्स, जो कैदी हैं, वो अंडर ट्रायल हैं, है ना, उनके ऊपर ट्रायल चल रहा है। तो जैसे 2020 में दोस्तों बोला गया, एक रिपोर्ट आई थी और उसने ये बोला तिहाड़ जेल जो कि दिल्ली का सबसे फेमस जेल है तिहाड़ जेल, यहाँ पर ना जो कैपेसिटी है कैदियों की वो 7000 है। केवल 7000 कैदी आप रख सकते हो, लेकिन ज़बरदस्ती उसमें भर के 15,000 से ज़्यादा कैदी भर रखे हैं। तो ये बेसिकली सिनेरियो है ओवर क्राउडिंग का। तो ओवर क्राउडिंग की वजह से भी यहाँ पर जो हमारी जेल का सिस्टम है वो पूरी तरह से बिगड़ रहा है। फिर बात आती है इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है, इसका वे फॉरवर्ड क्या हो सकता है। चलो आओ नंबर वन वे फॉरवर्ड पर आते हैं, मेकिंग प्रिजन्स करेक्शनल इंस्टीट्यूशन। सबसे पहली चीज़, जो भी हमारे जितने भी यहाँ पर जेल हैं इनको हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर हमें रिहेबिलेशन का सिस्टम चलाना होगा। पहली बात तो दोस्तों कई बार ना स्टेट का जो बजट है वो काफ़ी कम रह जाता है, जो पैसा है वो कम अलोकेट किया जा रहा है, यहाँ पे कोई भी प्रॉपर डेवलपमेंट नहीं हो पा रहा है इस पर्टिकुलर एरिया में। जो पुलिस हैं उनका रिक्रूटमेंट प्रॉपर नहीं है, स्टाफ बहुत कम है, इस इस वजह से कम स्टाफ के ऊपर वर्कलोड बहुत ज़्यादा है। तो हमें कहीं ना कहीं जितनी भी प्रॉब्लम्स हमारी हैं, जितनी भी मिस्टेक्स हैं, उन मिस्टेक्स को पहली बात तो हमें सुधारना पड़ेगा। दूसरा वे फॉरवर्ड हो सकता है recommended recommendation for prison reforms. Supreme court ने एक कमेटी अपॉइंट की थी, नाम है justice Amitava Roy retired committee. इस कमेटी ने अपने रिकमेंडेशंस ऑलरेडी दिए थे कि भाई हम ना जेल के अंदर में जो ये भीड़ है उसको कैसे कम कर सकते हैं। तो क्या रिकमेंडेशन दिए? Number one recommendation speedy trial. पहला हम काम ये कर सकते हैं कि हमें जल्दी जल्दी केस निपटाने होंगे। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अंडर ट्रायल हैं, मुजरिम साबित नहीं हुए हैं, वो भी जेल में पड़े हैं, वो केस निपटाने होंगे। उस केस को निपटाने के लिए क्या कर सकते हैं, हर तीस कैदी के लिए कम से कम एक लॉयर होना चाहिए। आज के समय पर यह रेशियो नहीं है। पहली बात तो ये कर सकते हैं। दूसरा, यहाँ पर स्पेशल फास्ट ट्रैक कोर्ट, यहाँ पे कुछ फास्ट ट्रैक कोर्ट जहाँ पे तुरंत केस की सुनवाई की जाती है, छोटे छोटे जो अपराध होते हैं वहाँ पर सुनवाई की जाती है। तो भाई यहाँ पर जो छोटे छोटे अपराध हैं वो भी सीधा कोर्ट में जा रहे हैं, वो पेंडिंग पड़े हैं पाँच पाँच छः छः साल तक। इससे अच्छा यहाँ पर फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाओ और वहाँ पर जल्दी जल्दी इन केसेस की सुनवाई करवाओ। इससे जो पेंडिंग वाला सिस्टम है वो थोड़ा सा कंट्रोल हो पाएगा।
फिर उसके बाद में यहाँ पर बोला जा रहा है एक और चीज़ हम कर सकते हैं, सॉरी एक और समस्या, सॉरी हाँ एक और वे फॉरवर्ड, एक और तरीका है जिससे हम ये सुधार कर सकते हैं, वो है इंप्रूविंग प्रेजेंट मैनेजमेंट। जो भी मैनेजमेंट है उसको हमें सुधारना होगा, यानी जेल के अंदर जो स्टाफ है उसको प्रॉपर ट्रेनिंग देना, उनको प्रॉपर रिसोर्स प्रोवाइड करवाना, अच्छी तरीके से यहाँ पर पूरी मॉनिटरिंग कर सकें वो पूरी जेल की। प्लस जेल में कुछ बेसिक फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करवाना, जैसे साफ़ पीने का पानी हो, सैनिटेशन हो, मेडिकल फैसिलिटीज़ हो, ये प्रॉपर होनी चाहिए। इनके ना होने की वजह से भी यहाँ पर कैदियों की जान चली जाती है। समझ गए? तो ये यहाँ पर सारे के सारे इश्यूज़ हो गए रिगार्डिंग प्रिजन्स, और उसका सोल्यूशंस क्या होने चाहिए वो सोल्यूशंस भी आपको यहाँ पर बता दिए गए हैं। समझ गए? चलो आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल पर। ना दोस्तों जो अगला एडिटोरियल लिया गया है वो इंडियन एक्सप्रेस का है, क्योंकि The Hindu में आज एडिटोरियल कम इंपॉर्टेंट है। हमारे पास में एक और एडिटोरियल है, वो ये वाला है, इसको भी डिस्कस करेंगे, building bricks for the future. But उससे पहले एक और बहुत रेलिवेंट आर्टिकल है। आपको पता है एक पर्सन जो कि आपको ये दिख रहे होंगे एम एस स्वामीनाथन, ये बहुत ज़्यादा चर्चा में रहे पिछले कुछ समय पर क्योंकि इनकी डेथ हुई। तो पॉसिबिलिटी है यहाँ से क्वेश्चंस एग्जामिनेशन के अंदर पूछे जाए। तो आज हम समझेंगे कि आखिरकार ये कितने इंपॉर्टेंट पर्सन थे, इनका इंपॉर्टेंट रोल क्या था। वो बेसिकली यहाँ पर अशोक गुलाटी साहब ने इस पूरे एडिटोरियल में लिखा है। इन्होंने समझाया है कि इनका इंपॉर्टेंस कितना ज़्यादा था कि एक समय पर हम लोगों ने, मतलब इतिहास अगर देखोगे तो एक समय पर जब लाल बहादुर शास्त्री जी पीएम थे तो उन्होंने यहाँ पर यह बोल दिया था कि सप्ताह में एक दिन यहाँ पे खाना ना खाओ, एक टाइम एक समय का जो खाना है वो यहाँ पर कम कर दिया जाए, गेहूँ कम कर दिया जाए, शादी के अंदर में गेहूँ की जो चपातियाँ हैं उसको यहाँ पर रखा ही रखने से मना किया गया। रीज़न क्या था? क्योंकि भारत के अंदर गेहूँ चावल का पूरी तरह से अकाल पड़ा हुआ था, वो प्रोडक्शन होता ही नहीं था इतना ज़्यादा। लेकिन वहाँ से आज का सिनेरियो बहुत डिफरेंट है और उस पूरे जो पूरा प्रोसेस यहाँ पर देखने को मिला है बीच का, उसके पीछे के रीज़न यहाँ पर ये हैं एम एस स्वामीनाथन जी। तो इनके बारे में कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन के साथ में कुछ डेटा यहाँ पे डिस्कस करेंगे, एक एक करके चीज़ों को सुनते हुए चलना दोस्तों। इस एडिटोरियल का रिलीवेंसी बहुत ज़्यादा एग्जाम परस्पेक्टिव से, दूसरा आज का मेंस का क्वेश्चन भी इसी एडिटोरियल के ऊपर बेस्ड है। कॉन्टेक्स्ट यहाँ पर यह है कि एम एस स्वामीनाथन जी आज के समय पर ये हमारे हमारे बीच में या हमारे साथ में ये पर्सन नहीं है, लेकिन यहाँ पे जो उन्होंने काम किए थे वो आज भी हमारे साथ हैं और आगे भी रहेंगे। क्योंकि यहाँ पर देख पाओगे हर एक बच्चा या फिर हर एक एग्रीकल्चर सेक्टर का स्टूडेंट हो गया, एग्रीकल्चर सेक्टर का साइंटिस्ट हो गया, उन सब के साथ में इनकी यादें जुड़ी रहने वाली हैं। क्योंकि यहाँ पर ये पर्सन वो हैं जो कि जाने जाते हैं जिन्होंने नॉर्मन बोरलॉग के साथ में काम किया था भारत के अंदर में ग्रीन रिवॉल्यूशन, हरित क्रांति लाने के लिए। तो वो समय था लगभग नाइनटीन सिक्सटीज़ का। नाइनटीन सिक्सटीज़ के दशक के अंदर में इंडिया उस समय पर बहुत ज़्यादा सूखा फेस कर रहा था, यानी लगातार सूखा पड़ता चले जा रहा था, ज़्यादा कोई प्रोडक्शन नहीं हो पा रहा था। बहुत सारे लोग, मिलियंस ऑफ लोग, दसियों लाख लोगों की जान चली गई थी क्योंकि उनको प्रॉपर खाना नहीं मिल पा रहा था, यानी भुखमरी की वजह से जान जा रही थी। तो अगर हम लोग यहाँ पर ये ग्रीन रिवॉल्यूशन ना लाते या ये जो पर्सन है ये हरित क्रांति ना लाते, तो ये जो नंबर है लोगों की जान जाने का ये मिलियंस ऑफ मिलियंस हो सकता था और ज़्यादा लाखों में यहाँ पर हो सकता था। लेकिन यहाँ पे ग्रीन रिवॉल्यूशन ने चीज़ों को थोड़ा सा कंट्रोल किया।
तो इंडिया यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ऑलरेडी यहाँ पे जाना जाता था एक ऐसा देश जो कि बहुत सारा जो गेहूँ है या फिर अनाज है वो इंपोर्ट करता था। हम अमेरिका से बहुत सारा जो अनाज है वो इंपोर्ट करते थे और उसके बदले में हमारे पास में पैसा भी नहीं था कि हम प्रॉपर पे कर सकें, और उसकी वजह से अमेरिका की सुननी पड़ती थी। हम लोग यहाँ पे कहीं ना कहीं अमेरिका अपनी पॉलिटिक्स भी खेलता था। एक सिचुएशन ऐसी भी आई कि उस समय के जो प्रधानमंत्री थे लाल बहादुर शास्त्री जी, इन्होंने यहाँ पर पूरे देश से बोला कि भाई सप्ताह में एक समय का खाना आप स्किप कर दो, मत खाओ, जो वीट प्रोडक्ट्स हैं, गेहूं से बने हुए सामान है, उसका कंजम्पशन कम करो। शादी के अंदर में जो गेहूं से बनी हुई चपातियां हैं उसको भी यहाँ पर देने से मना किया गया। ये यहाँ पर कंडीशन हो चुकी थी एक पर्टिकुलर समय पर देश के अंदर में। लेकिन यहाँ पर इंडिया में ये जो पर्सन है ग्रीन रिवॉल्यूशन लेकर आए और इन्होंने पूरा सिनेरियो चेंज कर दिया। अब मैं आपको समझाता हूँ कि India and the need India need the green revolution. Bharat को यहाँ पर ग्रीन रिवॉल्यूशन की क्या आवश्यकता थी। आवश्यकता ये थी क्योंकि इंडिया 1960s के दशक में फूड क्राइसिस को फेस कर रहा था, क्योंकि हमारा देश के अंदर में जो आबादी है, जो पॉपुलेशन ग्रोथ है वो तेज़ी से हो रही थी और दूसरी तरफ यहाँ पर एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन कम था, लगातार सूखे पड़ रहे थे, लगातार हम यहाँ पर अलग अलग देशों से फूड इंपोर्ट कर रहे थे और इंपोर्ट करने के बाद में हमारे पास में प्रॉपर मनी भी नहीं था उनको देने के लिए। इस वजह से ग्रीन रिवॉल्यूशन, हरित क्रांति की ज़रूरत थी। इंडिया के ऊपर लगातार एक्सटर्नल प्रेशर्स पड़ रहे थे, यूएसए की साइड से प्रेशर पड़ रहा था और कई सारी कंट्रीज़ की साइड से प्रेशर पड़ रहे थे। इंडिया चाहता था कि हमको यहाँ पर सेल्फ रिलायंस अचीव करनी है, अपने पैरों पर खड़ा होना है, आत्मनिर्भर बनना है, फूड सिक्योरिटी हमारे लोगों के लिए होनी चाहिए, यानी हर एक व्यक्ति के पास में उसके प्लेट तक खाना पहुँच सके सस्ते दाम में, अच्छा खाना, पौष्टिक खाना जो कि उसके बॉडी की ग्रोथ को यहाँ पर बढ़ा सके। पॉवर्टी कम होनी चाहिए, मालन्यूट्रिशन को हम घटा सकें, कुपोषण को कम कर सकें, ये इंडिया चाहता था। और इसी वजह से यहाँ पर हम लोग चाहते थे कि हमारा एग्रीकल्चर सिस्टम पूरी तरह से मॉडर्नाइज हो सके, उसको एफिशिएंट बना सके, हमारे फार्मर्स को फ़ायदा हो, प्रॉफिटेबल हो, हम यहाँ पर दुनिया में खड़े हो सकें अपने एग्रीकल्चर सेक्टर को लेकर, दुनिया भर की कंट्रीज़ को कॉम्पिटिशन दे सकें, ये हम लोग चाहते थे स्टार्टिंग में। और फिर उसके बाद में क्या होता है, ये चीज़ें सच होनी शुरू हो गई। कैसे? जब ग्रीन रिवॉल्यूशन आया, हरित क्रांति आई। ये रिवॉल्यूशन क्या था, आओ थोड़ा सा बेसिक डेटा जानते हैं। दोस्तों, ग्रीन रिवॉल्यूशन एक सबसे इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव था हमारे इतिहास का, जिसमें मेन फोकस गेहूं और चावल के ऊपर किया गया। ग्रीन रिवॉल्यूशन के दौरान वीट एंड राइस के ऊपर एक स्पेशल फोकस किया गया और नई नई टेक्नोलॉजीज़ को इंट्रोड्यूस किया गया। कुछ ऐसे बीज लेकर आए गए जिस बीज को बोओगे तो उससे ज़्यादा फसलों का प्रोडक्शन होगा। फर्टिलाइज़र्स का इंट्रोडक्शन किया गया, खाद यहाँ पे लेकर आई गई, उसके बाद कीटनाशक लेकर आए गए ताकि फसलों को बचाया जा सके, कीड़े लग जाएँ तो उनको मारा जा सके, इरिगेशन की फैसिलिटीज़ लेकर आई गई और भी नए नए तरीके इंट्रोड्यूस करे गए। तो ग्रीन रिवोल्यूशन के दौरान ये सारी चीज़ें होती चली गई, जिसकी वजह से भारत में गेहूं और चावल की जो फसलें हैं वो बहुत ही ज़्यादा इम्प्रूव्ड वे में ग्रो करने लगी। अब बात यहाँ पर थी इसके ऑब्जेक्टिव्स की कि आखिरकार ग्रीन रिवोल्यूशन का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है। सबसे पहला यही ऑब्जेक्टिव था कि भारत को अपने पैर पर खड़ा करना है, यानी जो आज हम दूसरे देशों से फूड इंपोर्ट कर रहे हैं, मंगा रहे हैं विदेशों से, वो यहाँ पे करना हमें बंद करना है, खुद अपने देश में ग्रो करना है।
अपने देश के अंदर में जो मिलियंस ऑफ फार्मर्स हैं उनका लिविंग स्टैंडर्ड इंप्रूव करना है, उनको थोड़ा प्रॉफिट होना चाहिए, उनकी इनकम इंक्रीज होनी चाहिए। ये हमारा मेन मकसद था, तो हमने यहाँ पर इसके लिए ग्रीन रिवॉल्यूशन लेकर आए। हमें अपना पूरा एग्रीकल्चर सेक्टर को मॉडर्नाइज करना था, बहुत एफिशिएंट बनाना था, एग्रीकल्चर सेक्टर प्रॉफिटेबल होना चाहिए था, फार्मर्स को प्रॉफिट हो, मार्केट में यहाँ पर एक कॉम्पिटिशन क्रिएट हो, ये सब कुछ करने के लिए ग्रीन रिवॉल्यूशन लेकर आए। ये मेन ऑब्जेक्टिव था ग्रीन रिवॉल्यूशन का। अब ग्रीन रिवॉल्यूशन के कुछ की फीचर्स क्या थे ये थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, इंपॉर्टेंट इसके फीचर्स। इस फीचर में सबसे पहला फीचर यहाँ पर यह है कि हमने हाई यील्ड वैरायटी सीड्स का यूज़ किया, ऐसे बीजों का यूज़ किया जिससे ज़्यादा फसल हम लोगों को मिल सके। और इन सीड्स को किसने बनाया था? इन सीड्स को डेवलप किया गया था उस समय के जो एग्रीकल्चर साइंटिस्ट थे एम एस स्वामीनाथन जी, जिनकी हम लोग बात कर रहे हैं, जिनको हम लोग फादर ऑफ ग्रीन रिवॉल्यूशन के नाम से भी जानते हैं। तो ये जो पर्टिकुलर पर्सन आपको दिख रहे हैं स्क्रीन पर, ये हरित क्रांति के जनक भी जाने जाते हैं। तो की फीचर सबसे पहला ग्रीन रिवॉल्यूशन का ये रहा। उसके बाद धीरे धीरे हम लोगों ने अलग अलग प्रकार के इरिगेशन मेथड्स को अपनाना शुरू किया, जैसे tube wells, canal, dam, sprinklers, ये सारी चीज़ें यहाँ पर ऐड करी, ताकि यहाँ पर जो हमारी डिपेंडेंसी थी, पहले हम केवल बारिश के ऊपर डिपेंडेंट रहते थे कि भाई बारिश होगी, फसलों को पानी मिलेगा तो फसलें ग्रो करेंगी। तो हमने यहाँ पर उस चीज़ के ऊपर भी डिपेंडेंसी ख़त्म करी, अपने कुएँ, कैनाल, डैम, ये सारी चीज़ें बनानी शुरू करी, नई नई टेक्नोलॉजी ला के आने शुरू करी अपने खासकर इरीगेशन के पर्सपेक्टिव से। नए नए तरीके लेकर आए हम लोग एग्रीकल्चर प्रैक्टिस के लिए, जैसे यहाँ पर किस तरीके से हमें जो खेत है उसको जोतना है, सोइंग करनी है, हार्वेस्टिंग करनी है, ट्रैक्टर्स का यूज़ कैसे करना है, हार्वेस्टर्स का यूज़ करना है, ड्रिलर्स का यूज़ करना है, इन सब चीज़ों को हम धीरे धीरे इंट्रोड्यूस करना शुरू कर चुके थे, ठीक है, जिससे यहाँ पर काम एफिशिएंट हुआ, बहुत जल्दी जल्दी होने लगा। फिर केमिकल फर्टिलाइज़र्स का यूज़ होने लगा, खाद का यूज़ होने लगा, जिससे यहाँ पर हम अपने फसलों को बेहतर तरीके से ग्रो कर सकें, अपनी फसलों को कीड़े मकोड़ों से, बीमारियों से बचा सकें। फिर यहाँ पे डबल क्रॉपिंग धीरे धीरे आने लगा। डबल क्रॉपिंग मतलब एक ही फील्ड में, एक ही खेत के अंदर में दो से या दो क्रॉप्स को उगाया जा सके, जिससे यहाँ पर क्रॉप की जो इंटेंसिटी है उसको यहाँ पर इंक्रीज़ कर सकें। उसके अलावा यहाँ पर जो फार्मिंग एरिया वो धीरे धीरे एक्सपैंड होने लगा, बहुत सारी ज़मीन धीरे धीरे यहाँ पर खेती बाड़ी के अंदर आने लगी और यहाँ पे धीरे धीरे कह सकते हो कि इंडिया के अंदर में भरपूर मात्रा में जो गेहूँ चावल है वो उगने लगा और हमारे लोगों के तक यहाँ पर ये गेहूँ चावल सस्ते दाम में पहुँचने लगा। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह था कि इस ग्रीन रिवॉल्यूशन का, इस हरित क्रांति का इम्पैक्ट क्या पड़ा। पहला इम्पैक्ट ये पड़ा कि हमारे देश में जो फूड का प्रोडक्शन है, ये जो उत्पादन है, ये बढ़ गया। कितना बढ़ गया? फॉर एग्जाम्पल 1978 से लेकर 1979 में, इस पर्टिकुलर ईयर में, इस एक दो साल में हमने देखा बहुत तेज़ी से क्रॉप प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ। 131 मिलियन टन्स के आसपास हम लोगों ने जो अपने अनाज है उसको यहाँ पर प्रोड्यूस किया, उसको यहाँ पर बनाया, समझ गए। और इतना ही नहीं, बहुत सारी ज़मीन यहाँ पर एग्रीकल्चर सेक्टर में आ चुकी थी, लोग यहाँ पर अब खेती बाड़ी करने में अपनी जो दिलचस्पी है वो रख रहे थे।
दूसरा यहाँ पर जो इम्पैक्ट पड़ा वो था कि जो फूड ग्रेन इंपोर्ट हम कर रहे थे उसको यहाँ पे कम कर लिया गया। जैसे कि भारत यहाँ पर एक समय पर बहुत ज़्यादा गेहूँ मंगा रहा था, चावल मंगा रहा था अलग अलग देशों से, जैसे मैंने बोला। अब हम लोगों ने इतना प्रोडक्शन कर लिया कि हमने अपने देश की जितनी भी पूर्ति थी, जितनी भी रिक्वायरमेंट थी, उसका पूरा करने के बाद में हम अब एक्सपोर्ट करने लगे, अब अलग अलग देशों को बेचने लगे। फिर धीरे धीरे यहाँ पर कुछ और अनाजों ने इंपॉर्टेंस लेना शुरू किया, राई, मेज़, सोरगम, बकवीट, बाजरा, रागी, इनका भी यहाँ पर जो कह सकते हो कि जो इम्पोर्ट कर रहे थे हम, इस इम्पोर्ट को कम किया गया, अपने देश में ग्रो करना शुरू किया। फिर सिनेरियो ऐसा हो गया कि साल 2020-21 के अंदर में भारत ने लगभग 18.5 मिलियन टन्स के आसपास चावल को एक्सपोर्ट किया, जो कि उस साल का बहुत ज़्यादा हाईएस्ट एक्सपोर्ट था अभी तक का। फिर इंडिया ने 2020-21 में 2.1 मिलियन टन्स के आसपास वीट को एक्सपोर्ट किया, जो अगेन पिछले छः सालों में सबसे ज़्यादा ज़्यादा था। तो इस प्रकार से यहाँ पर इंडिया का जो कह सकते हो कि इस ग्रीन रिवॉल्यूशन का जो इम्पैक्ट है भारत के ऊपर वो पड़ता हुआ चला गया। देन उसके बाद में पॉवर्टी एलिवेशन, क्योंकि एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी तेज़ी से बढ़ चुकी थी और एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी बढ़ने की वजह से जो हमारे फार्मर्स हैं, हमारे किसान भाई हैं, उनकी जो इनकम है वो यहाँ पर इंक्रीज़ होनी शुरू हो गई थी। तो जो ग्रीन रिवॉल्यूशन है इसने कई सारे जो छोटे छोटे हमारे फार्मर्स हैं उनको गरीबी की रेखा से बाहर निकाला, उनका इनकम लेवल बढ़ाया, क्रॉप का प्रोडक्शन बढ़ा। फॉर एग्जाम्पल जैसे पॉवर्टी रेशियो, गरीबी की रेशियो की बात करेंगे रूरल इंडिया में तो 1993 और 1994 में अगर आप देखोगे तो 50.1% थी, जो कि 2011-12 में गिर कर लगभग 25.7% हो चुकी थी। ठीक है, तो यहाँ पर जो पॉवर्टी है वो भी यहाँ पर कम हुई है। इंडिया में ग्रीन रिवॉल्यूशन की वजह से टेक्नोलॉजिकल अचीवमेंट्स इंक्रीज हो चुके थे, नई नई टेक्नोलॉजी हम यहाँ पर यूज़ करना सीख चुके थे, जिसकी वजह से यहाँ पर जो फसलें हैं वो बहुत तेज़ी से ग्रो हो रही थी। ट्रैक्टर्स, हार्वेस्टर्स, इरिगेशन सिस्टम, इससे लेबर कॉस्ट कम हुई, फार्म की प्रोडक्टिविटी यहाँ पर इंप्रूव हुई। फिर उसके बाद रूरल डेवलपमेंट के ऊपर फोकस किया गया, क्योंकि जिस तरीके से एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ या प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो रही थी, जो फार्मर्स वो ज़्यादा पैसा कमा रहे थे, ज़्यादा इन्वेस्ट कर रहे थे कम्युनिटीज़ के अंदर में, इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूव हो रहा था, एजुकेशन बढ़ रहा था, हेल्थ केयर रूरल एरियाज़ के अंदर ग्रो हो रहे थे। तो गांव के क्षेत्रों में इस तरीके से यहाँ पर जो विकास है वो यहाँ पर शुरू हो गया। उसके पीछे का भी एकमात्र रीज़न आपको ग्रीन रिवोल्यूशन देखने को मिलेगा, जिसने रूरल एरियाज़ को पूरी तरह से डेवलप किया। और फिर उसके बाद में आप कह सकते हो कि आज ग्रीन रिवोल्यूशन ने हमारे रूरल रोड्स को, जो भी यहाँ पर गांव की रोडें हैं, बिजली है, इरिगेशन है, कम्युनिकेशन नेटवर्क है, सबको बहुत ज़्यादा मजबूत कर दिया है। देन उसके बाद में एक और यहाँ पर फ़ायदा ये हुआ कि जो लैंड कन्वर्जन उसको कम होता हुआ नज़र आया ग्रीन रिवोल्यूशन के माध्यम से, क्योंकि उससे पहले क्या हो रहा था कि वो जो ज़मीन है ना उसको किराए पर दे दी जा रही थी या एग्रीकल्चर लैंड को किसी दूसरे पर्पज़ के लिए यूज़ किया जा रहा था। लेकिन अब यहाँ पर जिस तरीके से फसलों का उत्पादन बढ़ने लगा, जो ग्रीन रिवोल्यूशन है इसने यहाँ पर हमारे एग्रीकल्चर लैंड को बचाने की कोशिश की, जो लैंड कन्वर्जन इसको रिड्यूस करने की कोशिश की। ठीक है, ये यहाँ पे आप देख पाओगे।
ना उसके बाद में जो हमारा इसका एक पॉजिटिव इंपैक्ट हमारे एनवायरनमेंट के ऊपर पड़ा। काफ़ी सारे जो जंगल वाले रीजन थे वो जंगल वाले रीजन को हमने बचाया, उनको यहाँ पर एग्रीकल्चर सेक्टर में बदलने से रोका, क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर से ज़्यादा ग्रोथ होने लगा। फिर उसके बाद में इकोनॉमिक ग्रोथ, ऑब्वियस सी बात है, ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर ये था। एग्रीकल्चर कहीं ना कहीं फिर धीरे धीरे करके भारत का एक ऐसा मात्र सीन बन गया जो कि भारत की इकोनॉमी पूरी तरह से एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड हो गई। आज भी सिनेरियो अगर आप देखोगे तो सबसे ज़्यादा जो रोज़गार लोगों को मिला हुआ है वो इसी एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर मिला हुआ है। नाउ अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि इस ग्रीन रिवॉल्यूशन की वजह से क्या क्या समस्याएं, क्या क्या चैलेंजेस यहाँ पर इसने फेस किए हैं। ठीक है, क्योंकि हर चीज़ के फ़ायदे हैं, फ़ायदे तो हुए, अब नुकसान क्या थे थोड़ा सा ये डिस्कस कर लेते हैं। इससे यहाँ पर दोस्तों क्या हुआ, धीरे धीरे हमने क्या किया, जो अपनी पुराने ज़माने की प्रैक्टिस अपनाई जा रही थी फार्मिंग करने के लिए, वो प्रैक्टिस को छोड़ दिया, नई नई टेक्नोलॉजीज़ को यहाँ पे हम लोगों ने अपनाना शुरू किया। ठीक है, उसके बाद में यहाँ पर क्या होता है कि हम लोगों ने केवल गेहूँ चावल के ऊपर फोकस सबसे ज़्यादा किया। ये ग्रीन रिवॉल्यूशन का सबसे बड़ा यहाँ पर डिसएडवांटेज यही है कि केवल और केवल गेहूं चावल के ऊपर स्पेशल फोकस किया गया। जो बाकी सारी दूसरी फसलें थीं, बाकी सारे मिलेट्स थे, उनके ऊपर इतना ज़्यादा फोकस नहीं किया गया। ये यहाँ पर एक सबसे बड़ा कह सकते हो इसका एक डिसएडवांटेज या इसका सबसे बड़ा चैलेंज हमको नज़र आता है। अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि सिनेरियो अभी भी काफ़ी बेकार होता हुआ नजर आ रहा है। रीज़न यह है कि कई सारे जो फार्मर्स हैं वो बहुत सस्ता जो खाद है उसको बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज़ कर रहे हैं। यूरिया का फॉर एग्जाम्पल बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है, है ना, उसकी वजह से भी जो फसलें हैं वो बर्बाद हो रही हैं, जो मिट्टी है उसका जो उपजाऊपना है वो ख़त्म हो रहा है, मिट्टी की हेल्थ यहाँ पर कमज़ोर हो चुकी है। ये सिनेरियोज हमको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो अब क्वेश्चन यहाँ पर यह है कि ग्रीन रिवॉल्यूशन का भी एक सोल्यूशन हो सकता है, वो है ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0। क्या हमें ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 की ज़रूरत है? तो ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 क्या है, आओ थोड़ा सा ये डिस्कस कर लेते हैं। दोस्तों ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 को हम देख रहे हैं कि वो हमारे एग्रीकल्चर को और ज़्यादा स्ट्रांग बना सकता है। जैसे कि इतिहास में देखोगे ग्रीन रिवॉल्यूशन जब आया तो इतनी प्रॉब्लम्स नहीं थी, अब प्रॉब्लम्स ज़्यादा हो चुकी हैं। मॉडर्न प्रॉब्लम में सबसे बड़ी प्रॉब्लम है क्लाइमेट चेंज। जिस तरीके से टेम्परेचर बढ़ रहा है, जो धरती का तापमान है वो इंक्रीज़ हो रहा है, कई सारी जगह पर सूखा पड़ रहा है, इसकी वजह से हालात थोड़े ज़्यादा ख़राब हैं, ज़्यादा प्रोडक्शन हो नहीं पाता। तो क्या अब यहाँ पर ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 की ज़रूरत है? बिल्कुल। ये ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 कहीं ना कहीं फोकस करेगा कि क्लाइमेट चेंज से कैसे लड़ा जा सके, कैसे यहाँ पे हमारा जो फ्यूचर जनरेशन है उनके लिए हम एक अच्छा खाना सिक्योर करके रख सकें, एक न्यूट्रिशन को सिक्योर करके रख सकें। ठीक है, तो ये ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 है। उसके अलावा ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 ने एक स्पेशल जोर दिया है बायोटेक्नोलॉजी और जेनेटिक इंजीनियरिंग के ऊपर। आजकल आप फसलें देखते होंगे वो जेनेटिकली इंजीनियरिंग क्रॉप्स हैं, है ना, आपने बीटी कॉटन का नाम सुना होगा। तो ये जो अलग अलग फसलें बनाई जा रही हैं उनके अंदर उनके जीन जो होते हैं उसके अंदर बदलाव किया जा रहा है। उनके जीन में बदलाव किया जाए, बदलाव करने के बाद में उनको और ज़्यादा इफेक्टिव बनाया जाए। कहने का मतलब है इतना बदलाव कर दिया जाए कि अगर आप यहाँ पर उस फसल को लगाते हैं तो उसका प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होगा, वो फसल अपने आप को कीड़ों से बचा सकेगी, क्लाइमेट चेंज कैसा भी हो, सूखा पड़ जाए या पानी कम है तभी वो फसल ग्रो कर सकेगी। तो इस तरीके से यहाँ पर उनके जीन के अंदर चेंजेस कर करके यहाँ पर नई नई जो फसलें हैं उनको इंट्रोड्यूस किया जा रहा है।
फिर उसके बाद में हमारा ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 में एक आता है प्रिसीजन एग्रीकल्चर। ये जो अप्रोच है ग्रीन रिवॉल्यूशन का, यहाँ पे हम लोग एडवांस टेक्नोलॉजीज यूज़ कर रहे हैं, जीपीएस गाइडेड ट्रैक्टर यूज़ कर रहे हैं, ड्रोन्स का यूज़ कर रहे हैं। ड्रोन का यूज़ करके हम इफेक्टिव वे में वाटर का यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि आजकल जो पानी का स्तर है वो भी कम होता हुआ नजर आ रहा है। तो पानी का एक इफेक्टिव तरीका है यहाँ पर, जैसे हम सिंचाई जब करते हैं तो प्रॉपर जितना फसलों को चाहिए पानी उतना पानी छोड़ने के जो सारे हमारे टेक्नोलॉजीज़ हैं, ड्रोन्स हैं, वो सब ने कहीं ना कहीं इंडिया का जो फार्मिंग सेक्टर है वो इंप्रूव कर दिया है, लेकिन इसको और इम्प्रूव कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 को हमें थोड़ा सा और ज़्यादा आगे लेकर आना पड़ेगा। ठीक है, दूसरा यहाँ पर यह बोला जा रहा है डाइवर्सिफिकेशन। जैसा हमारा ग्रीन रिवॉल्यूशन था, केवल ग्रीन रिवॉल्यूशन, उसकी तरह नहीं, आज हमारा मेन फोकस ये होना चाहिए, ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 में ये फोकस होना चाहिए कि फसलों को हमें थोड़ा डाइवर्सिफाई करना है, और हम कर भी रहे हैं। केवल एक फसल के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना है। ग्रीन रिवॉल्यूशन में ये गलती हो गई कि केवल गेहूं चावल के ऊपर स्पेशल फोकस किया गया। 2.0 के अंदर हमारा फोकस यहाँ पर यह है कि हम थोड़े से और ज़्यादा क्रॉप्स के ऊपर फोकस करेंगे, जो स्पेशली जो मिलेट्स हैं, बाजरी, राग, बाजरा, रागी, जोवर, ये जो भी चीज़ें हैं इनको भी थोड़ा सा यहाँ पर ग्रो करने के ऊपर एक फोकस करना ज़रूरी है। फिर यहाँ पर एक होलिस्टिक अप्रोच, ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 कहीं ना कहीं पूरे एग्रीकल्चर सेक्टर को लेकर चल रहा है। यहाँ पर केवल केवल और केवल फसल के उत्पादन की बात नहीं हो रही है, मिट्टी के हेल्थ की बात होती है, है ना, फूड प्रोसेसिंग की बात होती है, मार्केटिंग की बात होती है, किस तरीके से यहाँ पर अमाउंट जाएगा फार्मर्स के पास में, उनका इनकम इंक्रीज होगा, हर चीज़ को यहाँ पर देखा जाएगा ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 में। फिर उसके बाद में एनवायरनमेंट के ऊपर भी फोकस किया जाएगा कि भाई यहाँ पर जो एग्रीकल्चर सेक्टर है उसकी वजह से भी कई सारे पोल्यूशंस होते हैं, तो उन पोल्यूशन का रोका जा सके, उन प्रदूषण को रोका जा सके, वाटर पोल्यूशन को रोका जा सके, मिट्टी जो हट जाती है ऊपर से सॉइल इरोजन जो है उसको रोका जा सके, ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को रोका जा सके, इसके लिए ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 की ज़रूरत है। उसके अलावा क्लाइमेट चेंज आपको बता चुका हूँ, क्लाइमेट चेंज एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, उसके लिए भी यहाँ पर जो ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 है ये यहाँ पर कहीं ना कहीं एक अच्छा बेहतर ऑप्शन हो सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो पर्टिकुलर एडिटोरियल था वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, जैसे मैंने आपको बताया ना। अब हमारे इस पूरे एडिटोरियल को लेकर आज का मेंस का क्वेश्चन क्या बोलता है, फटाफट उसको देखते हैं। तो आज का मेंस का क्वेश्चन मेंशन करता है, how does green revolution 2.0 aim to address contemporary challenges. कैसे जो ग्रीन रिवॉल्यूशन 2.0 है इसका मेन मकसद है कि जितने भी आज के समय के मॉडर्न एरा के चैलेंजेस हैं, जितनी भी चुनौतियां हैं, उससे यहाँ पर ये लड़ सकता है, और कैसे हमको एक फूड सिक्योरिटी प्रोवाइड करवा सकता है, कैसे यहाँ पर लोगों तक प्रॉपर खाना पहुँच सकता है, हर व्यक्ति तक यहाँ पर सस्ते दाम में खाना पहुँच सकता है, हमारे एनवायरमेंटल इम्पैक्ट के ऊपर कोई असर भी नहीं पड़ेगा, नहीं एनवायरनमेंट के ऊपर कोई इतना असर भी नहीं पड़ेगा, सारा काम यहाँ पर हो जाएगा, फ़ायदा ही फ़ायदा रहेगा। तो कैसे ये सारा काम होगा, कैसा यहाँ पर ग्रीन रिवोल्यूशन 2.0 होने वाला है, ये आपने समझाना है 250 शब्दों में। तो एक बार यहाँ पर इस क्वेश्चन को हिंदी में रीड कर देता हूँ ताकि यहाँ पर जो हिंदी माध्यम वाले एस्पिरेंट्स है उसको अच्छे से पढ़कर एक बढ़िया सा आंसर लिख सकें। क्वेश्चन यहाँ पर यह है, हरित क्रांति 2.0 का उद्देश्य समकालीन चुनौतियों का समाधान करना और पर्यावरणीय प्रभावों को कम करते हुए खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करना जैसा है। क्या सोचते हो? ढाई सौ शब्दों में लिखना। लिखने के बाद में आंसर कहाँ पे सबमिट करना है? सबसे पहले टेलीग्राम पर जाना और टेलीग्राम पर जाने के बाद में सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे आप फुल फॉर्म लिखोगे आपको मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा जहाँ पर सेवेंटी थाउजेंड से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर्स को लिखकर वहाँ पे सबमिट कर सकते हो। अपने आंसर को लिखकर जब आप सबमिट करोगे तो साथ ही साथ में एक छोटा सा काम और करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करना है। जब आप सभी लोग दो दो आंसर्स को रिव्यू करोगे तो बहुत सारे फायदे होंगे आपको भी और सामने वाले को भी। आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे जो आप अपने नोट्स में इंक्लूड कर सकते हो। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक होती है तो आप उनको बता सकते हो कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। तो इस तरीके से कॉपरेटिव वे में दोस्तों वो पूरा का पूरा ग्रुप चल रहा है, आप भी जाकर उसका हिस्सा बन सकते हो। तो ये हुआ हमारा नेक्स्ट एडिटोरियल समाप्त। अब आते हैं आज के लास्ट एडिटोरियल की तरफ। यहाँ पर बात हो रही है building BRICS for the future. यहाँ पे जो हमारे राइटर हैं जिनका नाम है सुजीव शाक्या, तो ये ना एक ऑथर हैं किसके, unleashing Nepal and unleashing the Vajra. तो बेसिकली इन्होंने यहाँ पर ये पूरा एडिटोरियल लिखा है और बात की है ब्रिक्स ग्रुप के बारे में, Brazil, Russia, India, China and South Africa. अभी फ़िलहाल इसमें कुछ कंट्रीज़ और ऐड हो चुके हैं तो उनका एडिशन के बारे में बताऊंगा। तो ब्रिक्स कितना ज़्यादा मजबूत देश है जो कि आने वाले समय पर जी सेवन जैसे ग्रुप को टक्कर दे सकता है, उससे आगे निकल सकता है, वो यहाँ पर ये मेंशन करते हैं। आओ एक एक करके सारे एस्पेक्ट को समझने की कोशिश करेंगे। तो ये जो एडिटोरियल है दोस्तों, इसकी पूरी जो समरी है, इसके जो रेलिवेंट पॉइंट्स है वो मैंने आपको यहाँ पर स्क्रीन पर नीचे की साइड में प्रोवाइड करवा दिया नोट्स में। आप चाहो तो यहाँ से इनको पढ़ सकते हो, आपको सीधा सीधा हेल्प मिल जाएगी। ठीक है, तो हमारे जो राइटर हैं वो क्या बोलते हैं, आओ इनके बारे में चर्चा करते हैं। सबसे पहले इन्होंने जो टॉपिक चुना है वो है building BRICS for the future. Basic जानते हैं ब्रिक्स क्या होता है। ब्रिक्स बेसिकली पांच देशों का एक ग्रुप है। पांच देश कौन कौन से हैं? बी से हो गया ब्राज़ील, आर से हो गया रशिया, आई से हो गया इंडिया, सी से हो गया चाइना और एस से हो गया साउथ अफ्रीका। ये यहाँ पर पांच कंट्रीज़ हैं जिनमें धीरे धीरे एक्सपेंशन भी किया गया है। अभी कुछ कंट्रीज़ को और ज़्यादा ऐड किया गया है। ठीक है, जैसे यहाँ पे अगर आप लोग ये वाला फोटो देखोगे तो ब्रिक्स का एक्सपेंशन हुआ है। एक्सपेंशन कैसे हुआ है? तो यहाँ पे जो ये रेड वाले मेंबर्स हैं ये तो ऑलरेडी मेंबर्स हैं, ये तो ऑलरेडी ब्रिक्स के मेंबर्स पांच हैं, लेकिन जो ये ग्रीन वाले मेंबर्स हैं ये आपको न्यू मेंबर्स देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। इसमें मेंशन किया जा रहा है न्यू मेंबर में Iran, UAE, Ethiopia, Saudi Arabia, Egypt and then उसके बाद में यहाँ पर अर्जेंटीना। ये कुछ नए मेंबर्स इसके अंदर में ऐड हो चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच एंड छः, छः कंट्रीज ऐड हो चुकी हैं, पाँच पहले थी। तो बेसिकली यहाँ पर ब्रिक्स के अंदर में टोटल ग्यारह कंट्रीज़ हो चुकी हैं, ग्रुप ऑफ इलेवन कंट्रीज़। ठीक है, ये बात आपने ध्यान में रखनी है। अब आगे आते हैं, बोला यह जा रहा है कि अगर आप पूरे के पूरे ब्रिक्स ग्रुप को देखोगे तो इसमें रशिया भी है, इंडिया भी है, चाइना भी है, सबसे बड़े बड़े देश भी आपको यहाँ पे नजर आएंगे। तो पूरा इस ग्रुप का कंट्रीब्यूशन अगर पूरे देश के प्रति, पूरे दुनिया के प्रति देखोगे तो बहुत ज़्यादा है। सबसे ज़्यादा आबादी भी यहाँ पर इस ग्रुप के अंदर में है। ठीक है, सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड कंट्री चाइना इंडिया दोनों एक साथ हैं, है ना। तो सबसे ज़्यादा आबादी भी यहाँ पर इन्हीं ग्रुप के अंदर में है। सबसे बढ़िया इकॉनमी भी यहाँ पर इस पूरे ग्रुप की देखने को मिलेगी। वो आगे मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से हम और ज़्यादा इसको एक्सपैंड कर सकते हैं और ज़्यादा ग्रो कर सकते हैं, जो कि यहाँ पर सुजीव शाक्या साहब ने यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। ठीक है, चलो समझते हैं एग्जैक्टली यहाँ पर क्या क्या मेंशन हो रहा है। तो बात है यहाँ पर अगस्त की। अब की बार जो अगस्त का महीना निकला है इसमें छः और मेंबर्स ऐड हो चुके हैं ब्रिक्स ग्रुप के अंदर में, ठीक है। ये एक मीटिंग कहाँ पे चली थी? साउथ अफ्रीका में। हमने चंद्रयान थ्री भी उसी दौरान लैंड किया था, याद आ रहा होगा आपको। काफ़ी सारे लोग यहाँ पर मानते हैं कि जो ये मीटिंग है इस मीटिंग का कोई प्रोडक्टिव रिजल्ट नहीं है, लेकिन अगर हम देखें कि हमें यहाँ पर एक मीटिंग से कोई प्रोडक्टिविटी पता नहीं चलेगी। आप ओवरऑल ये देखो जो मेंबर्स ऐड हुए हैं उससे कितनी प्रोडक्टिविटी बढ़ने वाली आने वाले समय पर, ब्रिक्स कितना ज़्यादा मजबूत ग्रुप बनने वाला है, इसके ऊपर हमें थोड़ा फोकस करना चाहिए। अब राइटर यहाँ पर बोलते हैं कि भाई सबसे पहले अगर हम लोग ब्रिक्स ग्रुप के ऊपर फोकस करें तो सबसे पहला पॉइंट ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है हमें जानना कि जो ये पूरा का पूरा Brazil, Russia, India, China, South Africa, ये पांच जो कंट्रीज साथ में इकट्ठा हुई थी ग्रुप बनाने के लिए, उसके पीछे का रीज़न था एक इकोनॉमिक मजबूरी, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हमें टैकल करना था बड़ी बड़ी कंट्रीज़ को, इसलिए यहाँ पे ब्रिक्स को बना ब्रिक्स को बनाया गया। और यहाँ पे ये जो पूरा ग्रुप बनाया गया इसके पीछे का रीज़न यहाँ पर यह था कि देखो वेस्टर्न कंट्रीज़ का अलग ग्रुप है और वो वो जो ग्रुप है वो बहुत ज़्यादा मजबूत है, बहुत पैसे वाले ग्रुप्स हैं, उनकी इकॉनमी बहुत अच्छी है, ठीक है, पूरे ग्लोबल जीडीपी में वो काफ़ी बड़ा कॉन्ट्रीब्यूशन देते हैं। लेकिन धीरे धीरे ब्रिक्स ग्रुप आज के समय पर बड़े बड़े ग्रुप्स को टक्कर दे रहा है, ऐसा यहाँ पर राइटर का कहना है। आज के समय पर अगर आप लोग पूरे ब्रिक्स ग्रुप की जीडीपी देखोगे, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, तो लगभग दुनिया की जितनी इकॉनमी है उसका छत्तीस परसेंट, थर्टी सिक्स परसेंट केवल ब्रिक्स का है। और जो हमारी पॉपुलेशन है, ये पॉपुलेशन अगर आप देखोगे तो दुनिया भर की जितनी भी आबादी है 2050 तक दुनिया भर में जितनी भी आबादी होगी उसकी 47 परसेंट आबादी केवल यहाँ पर ये जो ब्रिक्स ग्रुप है इसकी देखने को मिल जाएगी। तो हमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम ये समझें ब्रिक्स ग्रुप का लॉन्ग टर्म में क्या एक तरीके से अपॉर्चुनिटी होने वाली है, लंबे समय में क्या क्या हमारे पास में अवसर होने वाले हैं। काफ़ी लोगों का यहाँ पर कहना है, जैसा आज के समय पर हमको दिख भी रहा है कि जो ब्रिक्स ग्रुप है ये सीधा सीधा एक बहुत बड़ा चैलेंज साबित हो सकता है जी सेवन कंट्रीज़ के साथ में। आजकल तो आपको पता है जी सेवन एक बहुत पावरफुल ग्रुप है। जी सेवन में सात देश हैं, कौन कौन से हैं? Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK and US. ठीक है, ये जी एट हुआ करता था, रशिया से इसको बाहर निकाल, रशिया को इसमें से बाहर निकाल दिया गया था। ना ही इस ग्रुप में रशिया है, ना इस ग्रुप में चाइना है, ना इस ग्रुप में इंडिया है। तो भाई इन्होंने अपने साइड से तो एक ग्रुप बना लिया, तो आने वाले समय पे बोला जा रहा है इस ग्रुप को टक्कर देने के लिए ब्रिक्स ग्रुप रेडी है, जिसमें Russia, India, China, South Africa और भी कुछ कंट्रीज आपको देखने को मिल जाती हैं। नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों, यहाँ पे जो ब्रिक्स के दो इंपॉर्टेंट मेंबर हैं, चाइना और इंडिया, इनके ऊपर बात थोड़ी डिपेंड करती है, क्योंकि अगर इनके रिलेशंस मेंटेन हुए ब्रिक्स सक्सेसफुल रहा, इनके रिलेशंस बार बार ख़राब रहे तो यहाँ पर ब्रिक्स ग्रुप भी कोई ज़्यादा वैल्यूएबल नहीं रहेगा। और हम देख रहे हैं पिछले कुछ समय पर दोनों के जो संबंध है वो पिछले कुछ समय पर तेज़ी से ख़राब भी हुए हैं। लेकिन हमने ये भी देखा कि कहीं ना कहीं व्यापार में कोई चूक नहीं हुई है, बरा, बराबर चल रहा है, ट्रेडिंग वगैरह बराबर चल रही है, तो हम ये बात समझते हैं, ऐसा यहाँ पर राइटर बोलते हैं। तो दो मेंबर जो रशिया, जो ब्रिक्स ग्रुप के दो मेंबर हैं, चाइना एंड इंडिया, दोनों को साथ में ले लें तो दुनिया की जितनी आबादी है उसकी एक तिहाई आबादी तो इन दोनों देशों के अंदर है। ये दोनों ही देश कहीं ना कहीं फास्टेस्ट ग्रोइंग इकॉनमीज़ के अंदर में आते हैं और आने वाले समय पर कह सकते हो 2030 तक टॉप थ्री इकॉनमीज़ में दो देश ये भी होंगे, चाइना और इंडिया।
तो चाइना इंडिया दो देश ऐसे होंगे और जो कि दोनों एक ही ग्रुप में हैं और आने वाले समय पर दोनों टॉप थ्री इकॉनमीज़ के अंदर में होने वाले हैं। तो इससे कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा चेंज होगा और ये चीज़ें अलग अलग देशों को दिखाई पड़ रही हैं। हाँ, वो बात अलग है कि इंडिया और चाइना का जो रिलेशन है वो पिछले कुछ समय पर काफ़ी ख़राब रहा, स्पेशली डोकलाम में स्टैंड ऑफ चला है ना, उसके बाद यहाँ पर कुछ और बॉर्डर पर विवाद हो गए, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ पर जो व्यापार है वो चल रहा है। एग्जैक्टली जो चीज़ें हैं वो भी यहाँ पे चल रही हैं। जो चाइनीज़ प्रेसिडेंट है जी जिनपिंग, इन्होंने आपकी बार जी ट्वेंटी का जो समिट था न्यू दिल्ली में जो हुआ था उसको भी यहाँ पर कहीं ना कहीं स्किप कर दिया, लेकिन उसका भी इम्पैक्ट हमारे इकोनॉमिक कॉपरेशन पर नहीं पड़ा। तो हमें समझना होगा जो इकोनॉमिक और जो बिजनेस है किसी दो कंट्री का वो अलग है और बाकी जो डिस्प्यूट्स हैं वो अलग हैं। अब दोस्तों यहाँ पे राइटर मेंशन करते हैं कि हम लोग ना कहीं ना कहीं एक ऑल्टरनेटिव ढूंढ रहे हैं, क्योंकि सबसे पहली चीज़ अगर आप देखोगे यूएस अमेरिका की बात करेंगे तो अमेरिका दुनिया में यहाँ पर एक पावरफुल कंट्री बनकर रहना चाहता है, एक सुपर पावर बनकर रहना चाहता है, ठीक है। ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन में हमने यहाँ पर ये चीज़ें देखी भी हैं। बहुत सारी जो कंट्रीज़ हैं वो कहीं ना कहीं यहाँ पर कह सकते हो कि अभी यूएस के खिलाफ जा रही हैं। यूएस के जो डिस्प्यूट्स है वो अलग अलग कंट्रीज से बढ़ते जा रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल चाइना, चाइना और अमेरिका के जो संबंध हैं वो आज के समय पर बहुत बेकार हैं, ज़्यादा अच्छे संबंध नहीं हैं। और मैं आपको बता दूं डोनाल्ड ट्रंप के समय पर अमेरिका ने कई सारे टैरिफ्स लगा दिए, कई सारे रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए, जिससे जो चाइना है, चाइना का व्यापार ना हो सके अमेरिका के साथ में, चाइना के अंदर वो इन्वेस्टमेंट ना कर सके, चाइना की इकॉनमी को वो गिराने की पूरी तरह से कोशिश कर रहे हैं लंबे समय से, और अभी भी वो कोशिश जारी है। लेकिन क्या ऐसा हो पाया है? नहीं, इतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि जो ये ब्रिक्स ग्रुप है, ब्रिक्स ग्रुप कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा प्लेयर हो सकता है और कहीं ना कहीं पूरे ब्रिक्स ग्रुप में हम ये देख पा रहे हैं कि चाइना को कई बार गिराने की कोशिश की गई, लेकिन उसके बावजूद भी यहाँ का जो सेक्टर है, इंफ्रास्ट्रक्चर है, कम्युनिकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर है, इलेक्ट्रिक मोबिलिटी है, वो सब कुछ अभी भी टिका हुआ है बढ़िया तरीके से। तो चाइना भले यहाँ पर एक डोमिनेंट प्लेयर नहीं है ब्रिक्स ग्रुप के अंदर में, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पर देख रहे हैं कि कुछ पावरफुल कंट्रीज़ ब्रिक्स में है जो छोटी छोटी कंट्रीज़ को नज़र आ रहा है। तो छोटी छोटी कंट्रीज़ ब्रिक्स का अभी से ही हिस्सा बनना चाहती हैं और कई सारी कंट्रीज़ ऐसी हैं जिन्होंने मेंबरशिप के लिए अप्लाई कर दिया है। कुछ तो मेंबर्स बन गई अभी जो ब्रिक्स ग्रुप मीटिंग हुई थी साउथ अफ्रीका में ना, आगे जब मीटिंग होगी तो कुछ कंट्रीज़ को तब भी मेंबर बनाया जाएगा, इस ग्रुप को धीरे धीरे एक्सपैंड किया जाएगा, समझ गए। और फिर उसके बाद में एक और चीज़ भी है भाई, यूरोप के अंदर में जो रेफ्यूजीज़ हैं, जो शरणार्थी हैं, उनको सही से ट्रीट नहीं किया जा रहा है। जबकि कुछ कंट्रीज़ फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर हम बात करेंगे अमेरिका की, तो अमेरिका अपना दबदबा बनाना चाहता है। For example World Trade Organization, World Trade Organization की जो बॉडी है ये दुनिया भर का व्यापार को रेगुलेट करने का काम करती है, और भाई अमेरिका यहाँ पर उसको पूरा चला रहा है। अमेरिका ने वहाँ पर ना ही किसी जज को अपॉइंट कर रखा है लंबे समय से, समझ गए। तो अमेरिका कभी भी कभी भी अगर व्यापार का उल्लंघन करता है तो उसको लेकर कोई भी पेनल्टी चार्ज नहीं की जाएगी, जबकि दूसरे कंट्रीज़ को लेकर वो अमेरिका सामने खड़ा हो जाएगा। तो इस प्रकार की चीज़ें आई हैं, हमको देखने को मिला है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं इसका ऑल्टरनेटिव ब्रिक्स माना जा रहा है। जो ये ब्रिक्स है, ये पूरा ग्रुप जैसे जैसे ग्रो करेगा, बहुत सारे बिजनेस, बहुत सारे इन्वेस्टमेंट्स और बढ़ेंगे। इन फ्यूचर बहुत सारे trade agreements, economic trade agreements increase होने वाले हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर जो चौथा पॉइंट है वो है यूएस डॉलर।
यूएस डॉलर एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है भाई। दुनिया भर में अमेरिका एक सुपर पावर बना हुआ है क्योंकि उसका डॉलर जो है कहीं पर भी एक्सेप्टेबल है। भाई किसी भी देश में आप सामान परचेज करते हो, वहाँ पे अगर आप पेमेंट करना चाहते हो डॉलर में कर सकते हो, एक्सेप्ट कर लेगा। लेकिन क्या हर एक कंट्री रूपी को एक्सेप्ट कर रही है? नहीं कर रही है। हमें इसी चीज़ को बदलना है। और हम लोग ये देख पा रहे हैं कि अब धीरे धीरे कुछ कंट्रीज़ अपनी लोकल करेंसीज में व्यापार करना शुरू कर चुके हैं। फॉर एग्जांपल रशिया इंडिया हो गए और चाइना इंडिया हो गए। इंडिया और चाइना ने इसमें काफ़ी ज़्यादा प्रोग्रेस किया इस पर्टिकुलर फील्ड में। दोनों ने मिलकर अपनी खुद की जो डिजिटल करेंसी है उसको थोड़ा डेवलप किया है। उन्होंने माना है डिजिटल करेंसी आने वाला भविष्य है और डिजिटल करेंसी के मामले में इंडिया जो है वो यूएस और यूरोप से काफ़ी आगे है। तो इंडिया और चाइना दोनों कहीं ना कहीं आने वाले समय पर व्यापार, इन्वेस्टमेंट और बिजनेस को अपनी करेंसीज के अंदर में ज़्यादा प्रमोट करेंगे। ये पूरा ब्रिक्स ग्रुप लोकल करेंसीज में ही अगर व्यापार करेगा तो कहीं ना कहीं यूएस डॉलर से छुटकारा मिल जाएगा। और ये कहीं ना कहीं यहाँ पर सोच है सभी की। तो ये कहीं आप ब्रिक्स ग्रुप को अगर देख पा रहे हो किसी काम का नहीं है तो आने वाले समय पर एक बहुत बड़ा चैलेंज साबित हो सकता है। जो डॉलर का दबदबा है, डॉलर का डोमिनेंस है, उसको यहाँ पे कंट्रोल किया जा सकता है इन ब्रिक्स ग्रुप के थ्रू। समझ गए? अब राइटर यहाँ पर एक चीज़ और बोलते हैं, इन्हीं में ना एक कॉन्टिनेंट चर्चा में आता है, वो है अफ्रीका। भैया अफ्रीका को हम बिल्कुल नहीं भूल सकते। अफ्रीका जो कॉन्टिनेंट है ना, इनका रिलेशन चाइना के साथ में धीरे धीरे इंप्रूव हो चुका है। दोस्तों ये वाला फोटो आप देख पा रहे होंगे, ये फोटो आपको नजर आएगा, इसमें ये पूरा का पूरा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है। अब अफ्रीकन कॉन्टिनेंट से आपको ये जो दो कंट्रीज आपको दिख रही हैं, ठीक है, सऊदी अरेबिया, सॉरी सऊदी अरेबिया बोल रहा हूँ, इजिप्ट और साथ ही साथ में इथियोपिया, ये दोनों कंट्रीज आज के समय पर ब्रिक्स का मेंबर बन चुकी हैं। साउथ अफ्रीका ऑलरेडी ब्रिक्स का मेंबर था। ये जो येलो वाली कंट्रीज दिख रही है ना, इन्होंने भी यहाँ पर अप्लाई कर रखा है मेंबरशिप के लिए कि हम भी ब्रिक्स के मेंबर बनने चाहते हैं। येलो वाली सभी कंट्रीज ने अप्लाई कर रखा है, हम भी ब्रिक्स का मेंबर बनना चाहते हैं, हमको भी ब्रिक्स का मेंबर बनाया जाए। समझ गए? तो कहीं ना कहीं जो साउथ अफ्रीका है ये एक इंपॉर्टेंट कंट्री है जिसको जिसकी वैल्यू वेस्टर्न कंट्रीज ने नहीं की, और आज के समय पर जो ये अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं वो खुलकर यहाँ पर समर्थन कर रही हैं चाइना का भी, और चाइना लगातार वहाँ पे पैसा प्रोवाइड करवा रहा है, इन्वेस्टमेंट कर रहा है, व्यापार कर रहा है। समझ गए? और भारत ने भी कहीं ना कहीं अफ्रीकन यूनियन को जी ट्वेंटी के अंदर में एक मेंबरशिप प्रोवाइड करवा दी। तो सब आज के समय पर कोशिश कर रहे हैं कि अफ्रीका के अंदर में पहुंचा जा सके, क्योंकि अफ्रीका में पहुंचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अफ्रीका में भी कई सारे आपको रिसोर्सेज देखने को मिल जाते हैं। तो आने वाले समय का वे फॉरवर्ड यही है कि जो पूरा ब्रिक्स ग्रुप है इसको यहाँ पे अगला जो समिट, अगला जो सम्मेलन होने वाला है ना, उसका इंतज़ार करना है। और हर एक जो समिट होगा इसमें हमें थोड़ी थोड़ी चिंगारी छोड़ती हुई चलनी है, हमें अपने ग्रुप को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करते हुए चलना है। ये ग्रुप लंबे समय के लिए है, ठीक है, लंबी रेस का घोड़ा कह सकते हो ये ग्रुप है। छोटे समय के लिए आप देखोगे तो इसका कोई भी शॉर्ट टर्म ऐसा बेनिफिट्स नहीं है, लेकिन लॉन्ग टर्म बेनिफिट्स बहुत सारे हैं।
क्योंकि यहाँ पर 2003 में ही जो गोल्डमैन सैक्स हैं इन्होंने यहाँ पर ये देख लिया था कि जो ये ग्रुप है इसका पोटेंशियल बहुत ज़्यादा, इसके पास में अपॉर्चुनिटीज़ है, बहुत सारे अवसर हैं और आने वाले 40 सालों के अंदर में जो ये ब्रिक्स है, ब्रिक्स की जो इकॉनमी है वो कहीं ना कहीं इन जी सेवन कंट्रीज से बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगी, डॉलर को बीट कर सकता है ये ग्रुप, ऐसा यहाँ पे पोटेंशियल देखने को मिल रहा है। तो यह है हमारे ब्रिक्स ग्रुप का फ्यूचर। इस तरीके से यहाँ पर वेस्टर्न कंट्रीज़ को टैकल कर सकता है, जो कि यहाँ पर राइटर ने मेंशन किया। पूरा का पूरा मैंने आपको ये डेटा समझा दिया। सारे पॉइंट्स आपको पीडीएफ में मिल जाएंगे, चाहो तो आप पेड ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। पेड ग्रुप की इन्फॉर्मेशन ऑलरेडी मैं आपके साथ में शेयर कर चुका हूँ। तो दोस्तों ये था पूरा का पूरा हमारा डिस्कशन। आई होप आपको मज़ा आया होगा। तो आज का सेशन कैसा लगा प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताना। हर चीज़ मैंने आपको यहाँ पे पढ़ाने की कोशिश की है। नाउ अब आते हैं हम लोग अपने UPSC वाले प्रीलिम्स वाले क्वेश्चन पर। तो क्वेश्चन ये था कि भाई स्पेस टेक्नोलॉजी के कॉन्टेक्स्ट में जो ये भुवन है ये हाल ही में न्यूज़ में देखने को मिला है, ये क्या है? तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है, ये एक प्रकार का जियो पोर्टल है। हमारे इसरो का, इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का जियो पोर्टल है, जहां पर आपको मतलब सारा डेटा मिलेगा। जो इमेजेस हैं वो थ्री डी इमेजिंग कैपेबिलिटीज़ भी आपको यहाँ पर मिल जाती हैं। ठीक है, बहुत सारी लोकेशन वाइज डेटा आपको यहाँ पर भुवन में प्रोवाइड करवाया जाता है। तो एक जियो पोर्टल है, एक ऐसी वेबसाइट इसरो की जहाँ पर थ्री डी इमेजिंग कैपेबिलिटीज़ आपको देखने को मिल जाती है इंडिया की। बहुत सारा यहाँ पर जो डेटा है वो यहाँ पर आपको मिल जाता है। ठीक है, जैसे यहाँ पे गूगल के अंदर डेटा मिलता है ना आपको, मैप वगैरह का, मैप वगैरह डेटा आपको यहाँ पे प्रोवाइड करवाया जाता है भुवन के तहत। तो दोस्तों ये था पर्टिकुलर हमारा डिस्कशन। नाउ मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day. तो अभी देखते हैं पहले ये वीडियो जो है वो कैसे अपलोड होता है। वीडियो अगर जल्दी अपलोड हो जाता है तो सेशन को हम इस तरीके से लेके चलेंगे, कोई प्रॉब्लम थोड़ी ना है। सारी चीज़ें कवर होनी चाहिए यार, वो मैं कवर कर रहा हूँ अपनी साइड से। और मुझे नहीं लगता यहाँ पर यार इस पर कोई कॉपीराइट इशू होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर ये पूरा का पूरा पीडीएफ खुद से ही रेडी किया गया है, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो इसके पीछे भी उतनी ही मेहनत लगी है जितनी मेहनत पीपीटी को बनाने में लगती है। खैर ये थोड़ा शायद आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल हो सकता है in terms of reading PDF, जब आप इसको रीडिंग करोगे। खैर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।